This is a latest CBIC circular 2022 में जो है वो इशू किया गया है एंड बहुत ही रेलेवेंट एंड प्रैक्टिकल सर्कुलर है। एंड I strongly believe कि ये जो अब आप पढ़ने वाले हैं इस सर्कुलर को, इसमें आपके एग्जामिनेशन में भी क्वेश्चन जो हैं वो जरूर पूछे जाएंगे, तो प्लीज बी फुली अटेंटिव, बहुत ही रेलेवेंट डिस्कशन है। अब बेटा अगर मैं आपसे पूछूं, हमारे पास जीएसटी में कुछ शेड्यूल थे, शेड्यूल 1, शेड्यूल 2 एंड शेड्यूल 3। शेड्यूल 2 आपको याद है?
Yes sir.
Yes, schedule 2 बेटा उस वो क्या काम करता था?
आइडेंटिफाई करता है गुड्स गुड्स या सर्विसेज की सप्लाई है।
वंडरफुल, अच्छा है, बिल्कुल आपने सही आंसर दिया। शेड्यूल 2 में बेटा list of activities and transaction जो थी वो लिखी गई थी, जिनको लेकर के जीएसटी वालों ने ये क्लैरिफाई करके आपको बताया था कि ये पर्टिकुलर एक्टिविटीज या ट्रांजैक्शंस अगर जीएसटी में किए जाएंगे तो इनको सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा या फिर इनको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। और तो उन्हें जो जो भी डाउटफुल लग रहे थे उन्होंने उसको वहां लिख करके जो था वो क्लैरिफाई किया था। और बेटा वहां पर मैंने आपको पैरा 5 करके एक पर्टिकुलर पैरा पढ़ाया था जिसमें कुछ एक्टिविटीज उन्होंने लिखी थी और कहा था जीएसटी में अगर ये एक्टिविटीज हुई तो इनको सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। अच्छा, और उस डिस्कशन के टाइम पर मैंने आपको बेटा पैरा 5 में जो ई पॉइंट था वो जो था वो पेंडिंग रखवाया था और आपको बोला था उसका डिस्कशन जो होगा हम बाद में करेंगे। और बाद में इसलिए करना था because बेटा उसके लिए ये लेटेस्ट सर्कुलर जो इशूड है इसने बहुत कुछ एक्सप्लेन किया है, तो उसको ध्यान में रखते हुए हमें वो डिस्कशन समझना था। ठीक है जी, तो अब बेटा शेड्यूल 2 का पैरा 5E आपके सामने है, पेज नंबर 2.28 ए पर, जरा ध्यान से सुनिएगा, पढ़ता हूं मैं आपके साथ लाइन। ये कहता है the following activities shall be treated as supply of service namely. तो पैरा नंबर 5E, तो ये बता रहा है कि जो एक्टिविटीज हम पैरा 5E में लिख रहे हैं इनको हम जीएसटी में क्या मानेंगे? Supply of service. ठीक है बेटा, अब इसमें लिखा क्या हुआ है जरा एक बार के लिए साथ में पढ़ते हैं। Agreeing to the obligation to refrain from an act या टू टॉलरेट एन एक्ट और सिचुएशन या फिर to do an act. Simple बोलते हैं बेटा, इसने ये कहा कि अगर एक पर्सन किसी दूसरे व्यक्ति के साथ एक एग्रीमेंट कर रहा है और उस एग्रीमेंट में वो एक ऑब्लिगेशन अपने ऊपर ले रहा है, क्या कर रहा है वो एक एग्रीमेंट कर रहा है और उसमें एक ऑब्लिगेशन अपने ऊपर ले रहा है, किस बात का? Number 1, to refrain from an act, मतलब कि उस ऑब्लिगेशन में वो ये कह रहा है कि मैं ये पर्टिकुलर काम नहीं करूंगा, मैं ये पर्टिकुलर काम नहीं करूंगा। तो अगर एक पर्सन किसी दूसरे व्यक्ति के साथ एग्रीमेंट करके ये ऑब्लिगेशन ले रहा है कि मैं ये पर्टिकुलर काम नहीं करूंगा और let's suppose उसका वो कंसिडरेशन ले रहा है, तो फिर इस एक्टिविटी को जीएसटी के लॉ में क्या माना जाएगा? Supply of service. This is what para 5 is saying. Similar basis पर सेकंड पॉइंट में वो क्या कह रहे हैं, अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ एग्रीमेंट करके ऑब्लिगेशन ले रहा है, किस बात का? टू टॉलरेट एन एक्ट और सिचुएशन, कि मैं आपके इस पर्टिकुलर एक्ट को, आपके द्वारा क्रिएट की गई ये पर्टिकुलर सिचुएशन को मैं टॉलरेट करूंगा, तो उसको भी वो क्या मानेंगे? Supply of service. And similarly last point में उन्होंने क्या बोला, ऐसे ही अगर आप एग्रीमेंट करके किसी पर्सन के साथ ऑब्लिगेशन ले रहे हैं कि मैं ये पर्टिकुलर काम करूंगा, तो उसको भी वो क्या मानेंगे? Supply of service.
अच्छा, लिटरली रीडिंग से आपको इसमें बहुत कुछ समझ नहीं आया होगा, ये तो मैंने आपको प्लेन एंड सिंपल रीडिंग कराई है, बट एग्जैक्टली पैरा फाइव ई का स्कोप है क्या, ये क्या कहना चाहता है, उसको जो होगा बेटा इस सर्कुलर ने जैसा बताया है उसके मद्देनजर जो होगा हम डिटेल में समझेंगे। अब बेटा ध्यान देना सबसे पहले कि आप डिटेल में उतरे उससे पहले आप ये ध्यान देना बेटा, पैरा फाइव ई में इन एक्टिविटीज को जब सप्लाई ऑफ सर्विस कहा गया था और इनके बेसिस पर जब इनकी प्रैक्टिकल एप्लीकेबिलिटी कराई जा रही थी तो बेटा इसके ऊपर बहुत सारे प्रैक्टिकल डिस्प्यूट्स आ रहे थे, बहुत सारे प्रैक्टिकल डिस्प्यूट्स आ रहे थे, ठीक है बेटा। और क्योंकि प्रैक्टिकल डिस्प्यूट्स आ रहे थे इसकी एप्लीकेबिलिटी के ऊपर, तो उसी वजह से लोगों ने सीबीआईसी से कहा भाई आप इसका जो है क्लैरिफिकेशन दो कि पैरा फाइव ई में बेसिकली जो है वो आप कहना क्या चाहते हो। And based on that industry request CBIC ने ये लेटेस्ट सर्कुलर जिसका नंबर है बेटा 178/10/2022, ये जो है इन्होंने लेटेस्ट सर्कुलर जो है वो इशू किया है, ठीक है बेटा। इस सर्कुलर का नंबर आपको एग्जामिनेशन के लिए मेमोराइज नहीं करना है, बट जो भी नेट डिस्कशन इसमें किया गया है ये जरूर फर्स्ट प्रायोरिटी के तौर पर आप रिवाइज करके जाना, श्योर रेस्ट एश्योर्ड इसमें से कुछ क्वेश्चन मिलेगा। अब मैं आपको ब्रॉडली बताता हूं बेटा, थोड़ी सी कहानी बनाना स्टार्ट करता हूं जो ये कह रहे हैं उसको समझाने के लिए कि किस तरीके के डिस्प्यूट्स आ रहे थे और सीबीआईसी को क्यों फ्रंट पर आकर के इसे एक्सप्लेन करना पड़ा। बेटा अब जैसे इसमें ये जो सेकंड पॉइंट है इस पर थोड़ा सा ध्यान दो, ठीक है। पैरा फाइव ई, ये जो सेकंड पॉइंट है इस पर थोड़ा सा ध्यान दो, दोबारा लाइन बोल रहा हूं पूरी। पैरा फाइव ई के हिसाब से agreeing to the obligation to tolerate an act और सिचुएशन, इस लाइन के हिसाब से अगर एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के साथ एग्रीड अपॉन करके एक ऑब्लिगेशन ले लेता है कि वो एक पर्टिकुलर वो एक पर्टिकुलर एक्ट और सिचुएशन जो कि दूसरी पार्टी के एंड पर होगी उसको वो जो है वो टॉलरेट करेगा, तो इसको उन्होंने क्या लिख दिया, it will be treated as, it will be treated as supply of service. अच्छा एक मेरी बात बताओ जरा ध्यान से बेटा, पैरा फाइव का शेड्यूल टू में जो भी पैरा होते हैं इनफैक्ट उनका काम क्या होता है, वो सप्लाई बनाते हैं या वो सप्लाई होती है उसको सिर्फ बताते हैं कि सप्लाई गुड्स की होगी या सर्विस की।
सर बताते हैं गुड्स की सर्विस, गुड्स की सर्विस
वो सिर्फ बताते हैं कि अगर आपने सप्लाई करी है तो आपकी सप्लाई वो गुड्स की या सर्विस की कैसे मानी जाएगी, ठीक है बेटा। अब हो क्या रहा था, एक एग्जांपल देता हूं जरा ध्यान से सुनिएगा बेटा। मान लीजिए आप जो है बाइक पर जा रहे हैं बाय रोड, ठीक है, आपने ट्रैफिक लाइट जो है वो क्रॉस कर दी, रेड लाइट थी आपने क्रॉस कर दी। अगर आपने रेड लाइट क्रॉस कर दी तो आपके ऊपर क्या फाइन लगेगा?
पेनल्टी
यस, फाइन किसको देना आपको? वो गवर्नमेंट को, ठीक है ना।
वो पुलिस को yes sir,
तो मान लीजिए आपने ट्रैफिक की रेड लाइट जो है वो क्रॉस कर दी, जिसकी वजह से ट्रैफिक वाले ने मतलब गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज ने आपके ऊपर जो है फाइन लगाया और आपने उसे जो है वो फाइन पे कर दिया। अब बेटा गवर्नमेंट को आपसे ये जो रेड लाइट क्रॉस करने की वजह से पैसा मिला, ये गवर्नमेंट की इनकम है।
yes sir,
अब अगर मैं आपसे पूछूं गवर्नमेंट को ये जो आपसे पैसा मिला है, क्या ये पैसा, क्या ये पैसा जो है गवर्नमेंट ने आपको सप्लाई ऑफ सर्विस करी है उसका मिला है, या गवर्नमेंट ने आपको कोई सप्लाई ऑफ सर्विस करी ही नहीं है, नहीं करी है।
सर नहीं किए कभी।
लेकिन अब देखिएगा जरा ध्यान से सुनिएगा, मैं रेड लाइट जा रहा था, रेड लाइट क्रॉस करी, मैंने गवर्नमेंट को गलत काम करने का फाइन और पेनल्टी जो था वो पे कर दिया, तो अपेरेंटली इसमें कोई सप्लाई नजर नहीं आती, नहीं। लेकिन अब देखिएगा, अब पैरा फाइव ई, पैरा फाइव ई आपकी सिचुएशन पर ऑफिसर लगाने की कोशिश कर रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं जी, आपने वो जो रेड लाइट क्रॉस करी, वो रेड लाइट क्रॉस करके आपने कुछ गलत काम किया और आपके उस गलत काम को हमने टॉलरेट किया, आपके उस गलत काम को हमने गवर्नमेंट ने टॉलरेट किया और उस टॉलरेशन के बदले में आपने जो है गवर्नमेंट को ये पेनल्टी जो है वो पे करी। और उन्होंने बोला अब क्योंकि आपने वो गलत काम किया, गवर्नमेंट ने उस काम को टॉलरेट किया और उसके बदले में ये पेनल्टी गवर्नमेंट को मिली, तो basically this is nothing but consideration received by the government for tolerating your act and toleration of act वो क्या है, supply of service as per para five E. क्या कुछ बात समझ में आई? ऑफिसर इस तरीके के अपना जो है लेट्स सपोज अपना स्टैंड ले रहे हैं, ठीक है बेटा। अब बेटा लेकिन टेक्निकली अगर बात करूं तो ऑफिसर इस काम को इस पैरा फाइव ई में फिट करने की कोशिश तो कर रहा है, बट मेरे हिसाब से मेरे को लगता है आप भी इस बात को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं कि ये एक्चुअल में कोई सप्लाई की एक्टिविटी है। क्योंकि जरा ध्यान से सुनिएगा बेटा, ये जो पैरा फाइव ई ने लिखा था, पैरा फाइव ई ने लिखा क्या था, उसने लिखा था कि अगर कोई पर्सन एग्री करके ऑब्लिगेशन लेता है, क्या कोई पर्सन एग्री करके ऑब्लिगेशन लेता है किस बात का, कि हां वो आपके इस पर्टिकुलर एक्ट को टॉलरेट करेगा, तो पैरा फाइव ई ने बोला था एग्री करके ऑब्लिगेशन लिया और एक्ट को टॉलरेट किया तो वो आपका होगा सप्लाई ऑफ सर्विस।
एग्रीकल्चर obligation
बट मुझे एक बात बताइएगा, आप रेड लाइट पे जा रहे हो, आप रेड लाइट क्रॉस कर देते हो, फाइन लग गया, क्या आपके और गवर्नमेंट के बीच में किसी तरीके का कोई ऑब्लिगेशन था?
no.
नो। गवर्नमेंट ने क्या आपके साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट किया था कि हां भाई तो इस तरीके से? Answer is absolutely no.
Yes sir.
Government ने आपके साथ किसी तरीके का कोई कॉन्ट्रैक्ट किया ही नहीं था।
नहीं था।
और बेटा आपने रेड लाइट क्रॉस करी तो ये तो बेसिकली आपने लॉ का वायलेशन किया और उस लीगल वायलेशन की वजह से आपको जो है वो पेनल्टी फाइन जो भी था वो आपको गवर्नमेंट को देना पड़ा। तो प्लीज ध्यान में रखिएगा पैरा फाइव ई आप इस सिचुएशन में अप्लाई ही नहीं कर सकते, क्योंकि पैरा फाइव ई सिर्फ कब लगेगा, जब आपने किसी दूसरी पार्टी के साथ एग्रीमेंट किया, उस एग्रीमेंट में ऑब्लिगेशन लिया। कहने का मतलब आपका और उस दूसरी पार्टी के बीच में उस काम को लेकर के क्या होना चाहिए, एक एग्रीमेंट मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट जो है वो होना चाहिए।
Agreement.
अब बेटा जीएसटी जैसे आप कहते हो supply of goods and services के ऊपर लगता है, तो आप मेरी एक बात बताओ कि जब आप सप्लाई करोगे तो सप्लाई वाली बात जब भी, भी आएगी तो क्या वो अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट ही आएगी? यस, वो कॉन्ट्रैक्ट रिटर्न हो ओरल हो, that is a different thing, but supply must be under a contract. कि कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें एक पार्टी कह रही है मैं आपके लिए ये पर्टिकुलर काम करूंगा और दूसरी पार्टी क्या कह रही है उस काम के बदले में मैं आपको ये पैसा दूंगा। There must be a reciprocity of relationship, तभी तो कहा जाएगा कि उसने जो पैसा आपको दिया वो कंसिडरेशन है, और तभी वो काम सप्लाई बनेगा, और सप्लाई बनेगा तो ही आप पैरा फाइव ई जो होगा वो पढ़ोगे। Am I right?
Yes sir.
ये बेसिक प्रिंसिपल बिल्कुल कभी मत भूलिएगा। ऑफिसर भूल जाते हैं बेटा, क्योंकि ऑफिसर को तो हवस है किस बात की, पैसे की, कि मैक्सिमम रेवेन्यू ले सके, ठीक है ना।
पैसे लेने। Yes sir.
अपनी जेब में कुछ नहीं जाना, मैं वो नहीं कह रहा, ठीक है ना, लेकिन उनका क्या रहता है कि नहीं रेवेन्यू उनको हर चीज में नजर आता है, सप्लाई है। बट प्लीज ध्यान में रखिएगा, आपको पैरा फाइव ई तो सेकेंडरी स्टेज पर अप्लाई करना है, पहले आपको यह देखना है कि जो एक्टिविटी है वो सप्लाई है भी है या फिर नहीं है। तो बेटा इसी तरीके की कुछ कंफ्यूजन जो थी वो थी जिसको ये सर्कुलर जो है वो हैंडल करने की कोशिश कर रहा है। सर्कुलर ने स्टेप नंबर वन पर बड़ी सिंपल बात कही, पहले सुनिएगा फिर पढ़ाऊंगा। सर्कुलर ने नंबर वन सबसे सिंपल बात यह करी, उन्होंने बोला जी पैरा फाइव ई में ये जो भी एक्टिविटीज लिखी गई हैं और कहा गया है सप्लाई ऑफ सर्विस है, ये एक्टिविटीज सप्लाई ऑफ सर्विस सिर्फ तभी होंगी जब दो पार्टीज के बीच में दो पार्टीज के बीच में एक एग्रीमेंट हो जिसमें एक पार्टी इन कामों के लिए एक ऑब्लिगेशन अपने ऊपर ले रही हो।
Agreement.
Unless that is the thing there is no supply and accordingly किसी तरीके की टैक्स लायबिलिटी की कोई बात नहीं आएगी। अच्छा, और एक बात मुझे बताइएगा, रेड लाइट वाले एग्जांपल को एक बात दोहरा देता हूं। रेड लाइट क्रॉस करने पर फाइन लिया गया, क्या गवर्नमेंट और आपके बीच में इस बात का कोई कॉन्ट्रैक्ट था कि मैं रेड लाइट क्रॉस करूंगा तो फाइन दूंगा? Answer is no. और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, लीगल फाइन जो भी लिया जाता है, स्टैट्यूटरी फाइन जो भी लिया जाता है, ठीक है, वो कभी भी डेफिनेटली सप्लाई में आ ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ऐसा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सकता जिसमें इलीगल चीज इलीगल चीज की बात हो।
आपको
मेरे ख्याल से फाउंडेशन में आपने कॉन्ट्रैक्ट लॉ पढ़ा था तो सबसे पहली बात यही पढ़ी थी कि कॉन्ट्रैक्ट हमेशा एक लीगल ऑब्जेक्ट के लिए होना चाहिए।
चाहिए।
गवर्नमेंट कभी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट आपके साथ कर ही नहीं सकती कि भाई तू रेड लाइट क्रॉस करेगा तो मैं तेरे उस काम को टॉलरेट कर लूंगा और पेनल्टी ले लूंगा। ऐसा काम गवर्नमेंट कर ही नहीं सकती, because illegal चीजों के लिए कोई भी नहीं हो सकता।
कॉन्ट्रैक्ट क्या
और आप देखेंगे आगे चल करके सर्कुलर ने इस बात को एज एन एग्जांपल स्पेसिफिकली लिख करके बताया है कि इस केस में कोई सप्लाई है ही नहीं। Are you okay with this?
Yes sir.
तो फर्स्ट प्रिंसिपल, सर्कुलर बेटा बहुत लंबा चौड़ा है, काफी सारी बातें बोलेगा, तो मैं धीरे धीरे पॉइंट्स आपके दिमाग में बिल्डअप करूंगा। तो सबसे पहला पॉइंट जो अभी आपने मेरे साथ सीखा और समझा वो ये है कि पैरा फाइव ई तभी पढ़ेंगे जब दो पार्टीज के बीच में एग्रीमेंट हो जिसके परसुएंस में ये एक ऑब्लिगेशन लिया हो, कि एक पार्टी ने ऑब्लिगेशन लिया हो इन चीजों का और दूसरी पार्टी ने बदले में उसे क्या दिया हो, consideration.
Agreement.
Are you okay with this?
Yes sir.
चलिए जी, सर्कुलर की रीडिंग स्टार्ट कर रहा हूं। सर्कुलर कहता है ऑल द थ्री एक्टिविटीज, कौन कौन सी three activities? Refrain from doing an act, tolerating an act या टू डू एन एक्ट।
Yes sir.
तो all the three activity must be, बोलो बेटा, अंडर एन एग्रीमेंट और अ कॉन्ट्रैक्ट। पैरा फाइव ई लगाने के लिए सबसे पहली शर्त उन्होंने क्या बता दी कि ये जो एक्टिविटीज हैं ये पार्टीज के बीच में अंडर एन एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट होनी चाहिए। ठीक है, दैट एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट मे बी एक्सप्रेस और इंप्लाइड। वो एक्सप्रेस हो मतलब दोनों पार्टीज में वेल सेटल्ड हुआ हो, या फिर वो सराउंडिंग सर्कमस्टांसेस के बेस पर इंप्लाइड हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, but there must be such agreement और कॉन्ट्रैक्ट। तो all three activity must be under an agreement और contract to fall within the Ambit of the said entry. Said entry का मतलब 5E। ठीक है बेटा। In other words, in simple words, one of the parties to such agreement or contract, let's suppose first party, must be under a contractual obligation to either refrain from an act, मैं ये काम नहीं करूंगा, या टू टॉलरेट एन एक्ट और सिचुएशन, दूसरी पार्टी की ये एक्ट या सिचुएशन को मैं टॉलरेट करूंगा, या टू do an act, आपके लिए मैं ये काम करूंगा। There must be a contract और उसमें ये ऑब्लिगेशन लिया गया हो। Further, some consideration must flow in return from the other party to this contract और एग्रीमेंट, जिसको सेकंड पार्टी बोला जा रहा है, to the first party for such refraining, tolerating और डूइंग। बड़ा लंबा चौड़ा लिखा इसने, आपको इसमें से की पॉइंट क्या पकड़ना है? फाइव ही लगाने के लिए पहली कंडीशन कि एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो है वो होना चाहिए, जिसमें एक पार्टी इन तीनों में से किसी काम का ऑब्लिगेशन ले रही हो और दूसरी पार्टी बदले में उसे क्या कह रही हो कि हाँ आपने ये ऑब्लिगेशन लिया है तो आपको रिटर्न में मैं ये कंसिडरेशन पे करूंगा।
एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट
Are you okay with this? ठीक। फिर उसके बाद अगले वर्ड्स, सच कॉन्ट्रैक्चुअल अरेंजमेंट। अब ये जो हम कह रहे हैं कि एग्रीमेंट होना चाहिए, वो कह रहे हैं ये जो कॉन्ट्रैक्चुअल अरेंजमेंट है it must be an independent arrangement in its own right. Underline करते हैं इंडिपेंडेंट अरेंजमेंट। ये जो अरेंजमेंट जिसको हम बात कर रहे हैं ऐसा होना चाहिए, वो एक इंडिपेंडेंट अरेंजमेंट उन पार्टीज के बीच में होना चाहिए। सच अरेंजमेंट और एग्रीमेंट, अब जरा इस वर्ड पर ध्यान देना, सच अरेंजमेंट और agreement can take form of an independent stand alone contract, underline कर लीजिएगा, और may form part of another contract, form part of another contract. ठीक है जी। अब ये लाइन ये कहना चाह रही है बेटा, एग्रीमेंट होना जरूरी है, ठीक है जी, दो पार्टीज के बीच में एग्रीमेंट होना जरूरी है, और जो मैंने आपको अंडरलाइन कराया उसके बेसिस पर मुझे बताना बेटा, जब ये कह रहे हैं कि उनके बीच में एग्रीमेंट होना जरूरी है, तो ये क्या कह रहे हैं कि वो एग्रीमेंट एक इंडिपेंडेंट स्टैंड अलोन एग्रीमेंट हो, या आपका कोई आ, अलग एग्रीमेंट है और उसी एग्रीमेंट के अंदर आपने फर्दर एज अ पार्ट इस तरीके का कोई एग्रीमेंट या ऑब्लिगेशन भी ले लिया हो, वो भी चल जाएगा।
सर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, स्टैंड अलोन।
ठीक है, पहली लाइन से आपको क्या लगेगा, such contractual arrangement must be an independent arrangement, लेकिन आप दूसरी लाइन पढ़ के जाओ, सच अरेंजमेंट और एग्रीमेंट बोलो can take the form of an independent stand alone contract या फिर may form part of another contract.
Independent
थोड़ा सा हो सकता है आप यहां मिसलीड हो जाए, पहली लाइन पढ़ के आपको क्या लग रहा है कि इंडिपेंडेंट होना चाहिए, बट लेकिन ध्यान रखना वो क्या कह रहे हैं, ये जो अरेंजमेंट है इस तरीके का कि आप ऑब्लिगेशन ले रहे हैं और वो पैसा ले रहे हैं, ये बात इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, बट इस बात के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट है, इस बात के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कॉन्ट्रैक्ट एक इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है और वो किसी दूसरे कॉन्ट्रैक्ट का क्या पार्ट भी हो सकता है।
यस, वो दोनों पॉसिबिलिटी जो है वो हो सकती है। ठीक है, मैं दोबारा दोहराना चाहूंगा, ये लाइन थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, अक्सर इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। पहली लाइन सिर्फ ये कह रही है कि ये जो ऑब्लिगेशन लेने वाली बात है ये अरेंजमेंट इंडिपेंडेंट होना चाहिए, लेकिन ये इंडिपेंडेंट अरेंजमेंट ये आप हमेशा एक सेपरेट स्टैंड अलोन कॉन्ट्रैक्ट से करें ऐसा जरूरी नहीं है। स्टैंड अलोन कॉन्ट्रैक्ट है तो वो भी चलेगा, बट अगर वो किसी दूसरे कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट एंड पार्सल करके ये अरेंजमेंट है तो वो भी चलेगा।
ओके चलेगा।
बाकी इसके एग्जाम्पल्स बिल्कुल आगे आएंगे और आपको पूरी क्लैरिटी से धीरे धीरे जैसे जैसे बढ़ोगे वैसे समझ आएगा। अभी के लिए सिर्फ आपसे ये कह रहा हूं कि पॉइंट नंबर वन सिंपल अपना ध्यान में रख लीजिएगा कि एग्रीमेंट होना जरूरी है, दोनों के बीच में क्लियर कट अरेंजमेंट होना जरूरी है। Are you comfortable?
Yes sir.
ठीक। फिर उसके बाद बेटा सीबीआईसी ने कुछ एग्जाम्पल्स जो हैं वो भी सर्कुलर में लिख करके दिए कि किस तरीके की एक्टिविटीज इन तीनों पॉइंट्स में रिस्पेक्टिवली जो है वो कवर हो सकती है। तो वो एक्टिविटीज मैं आपको एज इट इज एक बार पढ़ाता हूं, इनमें से ही कोई एज इट इज वो आपसे एग्जामिनेशन में पूछ लेगा। ठीक है, तो बेटा पैरा फाइव ही तीन एक्टिविटी की बात कर रहा था ना। Number one, agreeing to the obligation to refrain from an act. Agreement में आपने क्या कहा? एग्रीमेंट में एक पार्टी ने क्या कहा दूसरी पार्टी को कि मैं ये काम नहीं करूंगा, ठीक है, और दूसरी पार्टी ने बदले में उसे कंसिडरेशन दे दिया हो।
नहीं दिया।
तो इसका उन्होंने एग्जांपल दिया, एंड सबसे बढ़िया एग्जांपल, कॉमन एग्जांपल होता है बेटा ये non compete agreements. I am sure आपको इसके बारे में पता होगा, ठीक है जी।
Yes sir.
अब मान लीजिए आप जो है किसी कंपनी में काम करते हैं, काफी टाइम आपको काम करते करते बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो गया, अब आपका मन हो गया अब जॉब नहीं करनी, अब अपनी कंसल्टेंसी फर्म खोलूंगा।
Yes sir. Yes sir.
तो अब जब आप जॉब छोड़ रहे हैं तो कंपनी को एक डर सताता है कि भाई ये तो बड़ा कॉम्पिटेंट एम्प्लॉय था, ये जब अपना काम खोलेगा तो ये तो मेरे क्लाइंट्स ले सकता है। तो वो आपको कहते हैं कि जी देखो आपको जॉब छोड़ रहे हो वो तो आपकी इच्छा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप जो होगा वो सेम लाइन ऑफ बिजनेस में प्लीज काम मत करना, ठीक है।
Yes sir.
वो आदमी कहता है जी फिर मैं तो पैसे कैसे कमाऊंगा, उन्होंने बोला उसका हम कंसिडरेशन दे रहे हैं ना आपको।
Yes sir.
तो कंपनी ने आपके साथ क्या कर लिया, एक एग्रीमेंट, और उस एग्रीमेंट में उन्होंने आपको क्या कहा कि आप ये पर्टिकुलर काम नहीं करेंगे, और बदले में कंपनी जो है, कंपनी क्या कह रही है कि मैं आपको ये कंसिडरेशन let's suppose 50 lakhs rupees का जो है वो मैं पे कर रहा हूं, ठीक है जी।
Contract नहीं करो आपको कंपनसेशन
तो अब इन दोनों के बीच में ये अरेंजमेंट हो गया, और ये अरेंजमेंट कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस में हो गया, यस, तो ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अब ये जो एक्टिविटी हुई जिसके परसुएंस में आपने ये ऑब्लिगेशन लिया, आप मुझे बताओ क्या आपने कंपनी को कोई गुड सप्लाई की है? आंसर इज नो। पर आपने एग्रीमेंट किया रेफरेन फ्रॉम एक्ट का और कंसिडरेशन मिला, तो ये सप्लाई ऑफ गुड्स नहीं है। अब पैरा फाइव ई लगा करके ये क्या बन जाएगी? Supply of service, supply of service.
ठीक है, और आप जानते हैं ऐसे नॉन कॉम्पिटेंस एग्रीमेंट तो एन नंबर ऑफ एग्रीमेंट जो है वो प्रैक्टिकली होते हैं। तो जब भी, भी कोई व्यक्ति नॉन कॉम्पिटेंस एग्रीमेंट करेगा और कंसिडरेशन उसका रिसीव करेगा तो जीएसटी में उसको supply of service as per para five E जो होगा वो ट्रीट किया जाएगा। Are you comfortable with this?
Yes sir.
पक्का है हंड्रेड परसेंट?
Yes sir.
यस। चलिए जी बेटा, फिर इसके बाद इन्होंने एक और एग्जांपल दिया, सेकंड एग्जांपल, उस पर ध्यान में दीजिए। A builder refraining from constructing more than a certain number of floors even though permitted to do so by a municipal authorities against a compensation paid by the neighboring housing project. अब देखो सिचुएशन क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मान लीजिए ये एक हाउसिंग प्रोजेक्ट है, ठीक है, यहां पर एक मान लीजिए रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स बना हुआ है।
Yes sir.
अब इसके आसपास में ही एक बिल्डर ने जमीन खरीदी, अब बिल्डर ने जमीन खरीदी और बेटा वो यहां पर अपने हिसाब से अब वो एक टॉवर जो है वो बनाना चाह रहा है, ठीक है, और मान लीजिए एज पर लो दस, दस माला टॉवर जो है वो बना सकता है, ठीक है, अब वो दस माला टॉवर बना सकता है, कोई दिक्कत नहीं है।
Yes sir. Yes sir.
अच्छा, अब लेकिन जिस बिल्डिंग के पास इसने ये जमीन खरीदी, ठीक है, अब इस बिल्डिंग वाले को पता चला कि पड़ोस में एक बिल्डर ने इस तरीके से प्लॉट खरीदा और वो यहां पर दस माला बिल्डिंग बनाने की प्लानिंग कर रहा है, और उन्हें यह दिखाई दिया कि ये जब दस बिल्डिंग टावर बना लेगा तो इसके दस माले की बिल्डिंग से हो सकता है मेरे यहां लाइट्स वगैरह प्रॉपर ना आए, यस और नो।
Yes sir.
तो इसने बिल्डर को अप्रोच किया और इसने बिल्डर को बोला जी भाई साहब आप ये दस माले का टावर हमारे यहां हमारे साथ नहीं बनाएंगे।
Yes sir.
बिल्डर बोला क्यों नहीं बनाऊंगा, मैं कोई इलीगल कंस्ट्रक्शन थोड़ी ना कर रहा हूं, मेरे को दस माला परमिटेड है as per the rules and regulation and मैं वो बना रहा हूं, आपको होते हैं रोकने वाले।
Yes sir.
तो उन्होंने बोला जी हम रोकने वाले कोई नहीं होते, हम तो आपको कहने आए हैं कि आपकी वजह से सनलाइट रुक जाएगी। उसने बोला वो मेरी प्रॉब्लम नहीं है, वो मेरी प्रॉब्लम नहीं है, तुम्हारे हिसाब से कितने बनाने चाहिए मुझे?
नहीं।
तो वो बोला जी आप पांच बना लो। बोला अच्छा, और जो पांच नहीं बनाऊंगा उसका नुकसान? उन्होंने बोला जी हम पैसे देंगे आपको,
Yes sir.
ठीक है। तो इस रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स वाले ने बिल्डर के साथ एक एग्रीमेंट किया। क्या? जिस एग्रीमेंट में बिल्डर ने ऑब्लिगेशन लिया किस बात का, कि वो इतने नहीं बनाएगा, वो सिर्फ पांच ही बनाएगा, वो दस नहीं बनाएगा।
दस मरले आप दस मरले नहीं नहीं बनाए।
और बेटा एग्रीमेंट हुआ, इंडिपेंडेंट एग्रीमेंट हो रहा है, और उस एग्रीमेंट में जो बिल्डर ऑब्लिगेशन ले रहा है कि उसके बदले में वो कंसिडरेशन भी ले रहा है, यस।
Yes sir. Yes sir.
तो बताया मुझे अब सप्लाई हो रही है नहीं हो रही है?
Yes sir.
यस। और बिल्डर की तरफ से उसे कोई गुड्स तो दिए नहीं जा रहे, कोई मूवेबल प्रॉपर्टी तो दी नहीं जा रही, तो डेफिनेटली ये क्या है? Supply of service.
Services.
Para five E इस एग्रीमेंट के ऊपर अप्लाई होगा क्योंकि सप्लाई है, और पैरा फाइव ई के हिसाब से बन जाएगा supply of service. Are you okay with this? ये बेटा इन्होंने पहली एक्टिविटी के एग्जांपल दिए।
Yes sir.
फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी जो दूसरी एक्टिविटी पैरा फाइव ई में लिखी गई है, agreeing to the obligation to tolerate an act और सिचुएशन। अब इन्होंने इसके एग्जांपल दिए। अब देखो पहला एग्जांपल, अ शॉपकीपर, हाँ जी बेटा, allowing a hawker to operate from the common pavement in front of his shop against a monthly payment by the hawker. अब बेटा एक आदमी की शॉप है, ठीक है, अब उस शॉप के आगे जो पैसेज है उसके आगे आकर के एक रेडी वाला खड़ा हो जाता है और Let's suppose वो खाने पीने का सामान बेच रहा है, गोलगप्पे, टिक्की, पापड़ी एंड सो ऑन।
Yes sir. Yes sir.
तो बेटा क्या दुकान के आगे ही जब वो खड़ा हो जाएगा तो दुकान के पैसेज पे इशू आ जाएगा?
Yes sir.
यस।
Yes sir.
तो उसको मना कर रहा है भाई ये मेरे पैसेज के आगे तू खड़ा नहीं होगा। अब वो कहते हैं जी आपके यहाँ बहुत भीड़ आती है इसलिए मैं यहाँ खड़ा होता हूँ, लोग टिक्की पापड़ी भी खा जाएंगे, बढ़िया बात है। उन्होंने बोला भाई मेरे कस्टमर को तकलीफ होती है।
Yes sir.
तो बोला जी भाई साहब आप मुझे लगाने दो, आपको जो होगा मैं महीने का पैसा दे दूंगा। आप शॉपकीपर ने कहा अच्छा ऐसी बात है तो चल ठीक है। तो बेटा बताओ दोनों ने बैठ करके एग्रीड अपॉन किया, या जिसमें दुकानदार ने क्या एग्री किया कि तेरे मेरी दुकान के बाहर रेडी लगाने वाले काम को मैं टॉलरेट करूंगा और बदले में तू मुझे इतना पैसा कंसिडरेशन देगा।
Yes sir. आप ये टॉलरेट टॉलरेट करो, इतना कंसिडरेशन देगा।
एक प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट हो गया या नहीं हो गया? yes, And definitely कोई सप्लाई ऑफ गुड्स तो ही नहीं है, तो ये क्या होगी?
Yes sir. No service.
Supply of service. Para five E CBIC कह रहा है यहां पिक्चर में आएगा और ये ट्रांजैक्शन यहां बन जाएगा supply of service.
Service.
I hope this is also clear. Yes.
Yes sir.
The next example, an RWA, Resident Welfare Association, tolerating the use of loudspeakers for early morning prayers by a school located in the colony, subject to the school paying an agreed sum to the RWA as compensation.
Loud speaker. Yes sir.
ठीक है बेटा, अब यहां क्या हो रहा है, आरडब्ल्यूए उसके साथ ही में कोई स्कूल है, School में बच्चे पढ़ने आते हैं, सुबह मॉर्निंग प्रेयर होती है।
Yes sir.
अब आरडब्ल्यूए क्या कह रही है, आपकी मॉर्निंग प्रेयर्स की वजह से हमें शोर होता है, आप लाउड स्पीकर चलाते हैं।
Distance. Yes sir.
तो उन्होंने बोला जी लाउड स्पीकर चला रहे हैं तो वो परमिटेड ही चला रहे हैं, कोई ऐसा नहीं है कोई गलत स्टैट्यूटरी वायलेशन कर रहे हैं।
Yes sir.
उन्होंने बोला जब हमें तकलीफ है आप प्लीज लाउड स्पीकर मत चलाओ, आप कोई और सिस्टम देख लो।
Yes sir.
उन्होंने बोला अच्छा चलो हमें क्या मिलेगा बदले में, तो बेटा क्या आरडब्ल्यूए बदले में कुछ देने को तैयार है?
Yes.
Yes. उन्होंने बोला ठीक है एक एग्रीड सम की हम आपको पेमेंट कर देंगे। आप मुझे बताइएगा क्या दोनों पार्टीज ने अगेन विलफुली बैठ करके एक एग्रीमेंट किया है?
Agreement. Yes sir.
Yes. जिसमें स्कूल, हाँ जी, जिसमें आरडब्ल्यू ने क्या कह दिया कि ठीक है मैं अपने ऊपर ऑब्लिगेशन ले रहा हूं, ठीक है, क्या कि आपका जो होगा वो लाउड स्पीकर जो होगा वो मैं टॉलरेट करूंगा।
आप ये स्पीकर स्पीकर नहीं चलाएंगे। Yes sir. करूंगा।
Are you okay with this? Yes.
Yes sir.
तो ये भी क्या आ जाएगा, सप्लाई कॉन्ट्रैक्ट हो गया और Accordingly ये एक्टिविटी भी क्या बन जाएगी, supply of service.
Yes sir. Services.
Are you clear?
Yes sir.
चलिए फिर इसके बाद बेटा next example, agreeing to the obligation to do an act where an industrial unit agrees to install equipment for zero emission discharge at the behest, behest का मतलब request of the RWA of a neighboring residential complex against a consideration paid by such RWA। हाँ जी बेटा क्या कहानी बता रहे हैं, कोई इंडस्ट्रियल यूनिट है, ठीक है, उसने क्या एग्रीड अपॉन किया कि वो एक इक्विपमेंट इंस्टॉल कर देगी जिससे पोल्यूशन वगैरह नहीं होगा।
Yes
अब बेटा ये उसने खुद से इंस्टॉल किया या किसी ने रिक्वेस्ट करी है?
Sir request.
Request करी है। किसने रिक्वेस्ट करी है? आरडब्ल्यूए ने। आरडब्ल्यूए ने उसे रिक्वेस्ट करी है कि भाई साहब आप इंडस्ट्रियल यूनिट चला रहे हो तो उससे जो एमिशन वगैरह होता है वो सोसाइटी के लोगों के लिए अच्छा नहीं है, तो आपको इक्विपमेंट लगा लो जिससे वो पोल्यूशन वगैरह ना हो।
Yes sir.
अच्छा, अब एक बात बताइएगा, आगे वाली लाइन पढ़ के जो पोल्यूशन इंडस्ट्रियल यूनिट कर रही थी, क्या वो कुछ ऐसा था कि मतलब वो लीगल वायलेशन कर रही थी या वो लीगल लिमिट जितना अलाउड होता है उतना ही कर रही थी?
Legal limit.
Legal limit के अंदर ही कर रही थी। तो अगर वो लीगल लिमिट के अंदर कर रही है तो कोई दूसरा आदमी उसे कोई रोक टोक नहीं सकता, लेकिन आरडब्ल्यूए कह रही है। अब वो कहते हैं ठीक है अगर आप कह रहे हो तो मैं लगा तो लूंगा, लेकिन उसमें खर्चा लगेगा, और खर्चा लगेगा तो डेफिनेटली फिर आप अगर एग्री हो मुझे पैसे दो तो फिर मैं लगा लेता हूं।
Yes sir. Yes sir.
तो आरडब्ल्यू ने बोला ठीक है जी हम आपको मंथली कुछ पैसे दे देंगे। अब आप मुझे बताएं क्या पार्टीज के बीच में एक विलफुल एग्रीमेंट हुआ? यस, जिसमें आरडब्ल्यू ने एग्रीड अपॉन कर लिया कि ठीक है I will install this thing.
Yes sir.
तो this activity now being a contractual activity it become a supply activity, और कोई गुड्स वगैरह की तो सप्लाई हुई नहीं है इंडस्ट्रियल यूनिट की तरफ से, तो this is a supply of service.
Yes sir. Service.
ये पैरा फाइव ई की इस थर्ड कैटेगरी में जो होगी वो फॉल करेगी। Are you okay with this? तो बेटा ये सीबीआईसी के अपने एग्जाम्पल्स हैं और आप सभी एग्जाम्पल्स में कॉमन थ्रेड देख रहे होंगे क्या जो पार्टीज हैं वो विलफुली बैठ करके आपस में agreement as to respective obligation कर रही हैं।
Yes sir.
यस, और उन्होंने बोला जब ऐसा होगा कॉन्ट्रैक्ट में एक्टिविटीज होंगी then only this can become a supply, और तभी पैरा फाइव ई पढ़ करके इन्हें सप्लाई ऑफ सर्विस ट्रीट करने का क्वेश्चन आएगा। Are you comfortable with this?
Yes sir.
Sure है? यस।
Yes sir.
चलिए, तो ये तो बेटा सबसे पहला काम सीबीआईसी सर्कुलर ने किया था कि बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो थी उसकी क्लैरिटी दी। फिर इसके बाद दूसरा काम जो सीबीआईसी सर्कुलर ने किया वो बेटा इंडस्ट्री स्पेसिफिक इश्यूज को उन्होंने हैंडल करके दिया है। ठीक है, इसके एप्लीकेबिलिटी करते टाइम, ठीक है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज को परेशानी जो फील हो रही थी उन्होंने अप्रोच किया था, तो अब उन्होंने इंडस्ट्री स्पेसिफिक मैटर्स के ऊपर क्लैरिफिकेशन दी। ऊपर तो ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग क्लियर करी कि ये कहां लगना चाहिए, अब जो स्पेसिफिक इश्यूज पेश किए गए थे उनको लेकर के वो क्लैरिटी दे रहे हैं कि अब इन स्पेसिफिक इश्यूज के ऊपर जो ऊपर हमने प्रिंसिपल समझाया अगर आप अप्लाई करेंगे तो फिर फाइव ई का केस बनेगा या फिर नहीं बनेगा। Are you okay with this?
Yes sir.
Yes. अब बेटा जो केसेस आगे दिए गए हैं, ठीक है, इसको समझाने के लिए मैं पहले इसका एक बैकग्राउंड सिचुएशन आपके माइंड में जो है वो क्लियर करता हूं, उसके बाद हम रिस्पेक्टिव केसेस को बेटर समझ पाएंगे। ठीक है, नो सिचुएशन उन्होंने दी है, नो कहानी है उनके पास, तो थोड़ा टाइम लगेगा, आप पहले ब्रॉड प्रिंसिपल एक बार मेरे साथ समझिएगा। बेटा अभी मैंने आपको क्या बोला था, जो पहले पॉइंट में उन्होंने बताया कि इनके बीच में आपस में एक अरेंजमेंट एग्रीमेंट होना चाहिए, जिसमें एक पार्टी, फर्स्ट पार्टी क्या कह रही हो कि मैं आपके लिए ये एक्टिविटीज पैरा फाइव ई वाली करूंगा, और दूसरी पार्टी क्या कह रही है जी उसके बदले में मैं आपको ये पेमेंट करूंगा। जब ऐसा होगा
Yes
तो कॉन्ट्रैक्ट होगा Supply वाला, ठीक है, और फिर उसके बाद आप फाइव ई पढ़ के उसे सप्लाई ऑफ सर्विस कहेंगे।
Yes sir. Yes sir.
यही हमने पढ़ा। यस, अब मैं इसका एक्सटेंशन ले रहा हूं आपके साथ।
Yes sir.
अब बेटा थोड़ा ध्यान से सुनना, ये इंट्रोडक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है, बाकी पूरे नौ पॉइंट्स को समझने में मदद करेगा। बेटा नॉर्मली कभी भी कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है तो आप सभी जानते हैं कॉन्ट्रैक्ट में एक पार्टी जो है वो एग्रीड अपॉन करती है जी मैं ये पर्टिकुलर काम करूंगा, ठीक है, या नहीं करूंगा, और दूसरी पार्टी उसके बदले में रिटर्न में प्रॉमिस करती है जी ठीक है मेरी साइड से रेसिप्रोसिटी में आपको ये पेमेंट कंसिडरेशन मिलेगा, ठीक है। अच्छा, और अब जरा ध्यान से सुनिएगा बेटा, क्या जब कभी दो पार्टीज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है तो is it a normal phenomenon कि कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो क्या कभी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की सिचुएशन भी अराइज हो सकती है?
Yes sir.
Yes, ठीक है जी, जरा ध्यान से सुनिएगा बात को। कॉन्ट्रैक्ट जब भी पार्टीज करेंगी तो डेफिनेटली माइट बी कि ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट भी कुछ सिचुएशन में हो जाए। अच्छा, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का सिंपली सा मतलब क्या हो गया, पार्टीज ने जो एग्रीड अपॉन कंडीशन करी थी उनमें कोई फुलफिल्ड नहीं हुई।
उसके
अच्छा, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किसके पार्ट से होगा बेटा बताना, सेलर के पार्ट से होगा या सेलर के पार्ट से होगा या बायर के पार्ट से होगा या किसी के भी पार्ट से हो सकता है?
सर दोनों साइड से भी सर किसी पास
किसी के भी पार्ट से हो सकता है, ठीक है।
yes sir.
अब जरा ध्यान से सुनिएगा, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट को लेकर के हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट को लेकर के हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसमें दो सेक्शन जिनका रेफरेंस यूज किया गया है, मैं उसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। हमारे दो सेक्शन है, सेक्शन 73 एंड सेक्शन 74, जिसमें सेक्शन 73 कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का वो आपका ये कहता है कि अगर दो पार्टीज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ और उस कॉन्ट्रैक्ट में ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कर दिया गया by any party, by any party, उस ब्रीच की वजह से जो दूसरी पार्टी है उसको सफरिंग होगी। यस, तो अगर ऐसा होता है कि there is a breach of contract by one party, then the other party, then the other party is entitled किस चीज का, for compensation. If there is breach of contract by one party जिसकी वजह से दूसरे को सफरिंग हुई है, तो जो अदर पार्टी है that is entitled to receive compensation for the losses and damages जो उस ब्रीच की वजह से उसे फेस करने पड़े हैं।
Yes sir.
Are you okay with this? Yes, this is specifically written under section 73, ठीक है। अच्छा, फिर सेक्शन 74 जो है उसमें यह लिखा हुआ है, अब पार्टीज कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम प्री एस्टिमेट कर सकती हैं कि भाई ये कॉन्ट्रैक्ट है, it has to be honoured, अगर इसका ब्रीच हुआ तो मुझे इतना लॉस एक्सपेक्टेड है, वो ऐसा प्री एस्टिमेट कर सकती है और वो प्री एस्टिमेटेड लॉस को कॉन्ट्रैक्ट में राइट डाउन भी कर सकती है। भाई देखो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हुआ, मुझे इतने का लॉस होगा विच आई प्री एस्टिमेटेड, और आपको जो होगा मुझे वो लॉस जो होगा वो पे करना पड़ेगा। और बेटा अगर इस तरीके से लॉस प्री एस्टिमेट करके कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिए जाते हैं तो फिर इन लॉसेस को बोलते हैं हम लिक्विडेटेड डैमेजेस। क्या बोलते हैं?
लिक्विडेटेड
लिक्विडेटेड डैमेजेस। 73 और 74 का डिफरेंस बोलना एक बार फिर से। 73 में सिर्फ ये लिखा हुआ है ब्रीच होगा तो जिसने ब्रीच किया वो लायबल हो जाएगी दूसरे को डैमेजेस देने के लिए, ठीक है जी।
आपने कम वो yes sir
और 74 क्या कहता है, अगर कॉन्ट्रैक्ट में वो डैमेजेस प्री क्वांटिफाइड हैं, रिटर्न है कितने डैमेजेस होंगे, तो वो लिक्विडेटेड डैमेजेस बुलाए जाएंगे और उतने डैमेजेस के लिए वो अदर पार्टी फिर एंटाइटल्ड हो जाएगी।
yes sir
Are you okay with this?
yes sir
Yes. अच्छा, अब जरा ध्यान से सुनिएगा, इनकी अब एप्लीकेबिलिटी पर एक इशू आया, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं ये ए और बी इनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ बेटा, A is a seller of goods let's suppose and B is buyer of goods, ठीक है। अब बी लेट्स सपोज कोई मैन्युफैक्चरर है बेटा और उसको कोई ऑर्डर मिला और उस ऑर्डर के लिए उसे चाहिए था रॉ मटेरियल।
yes sir
वो रॉ मटेरियल के लिए बेटा उसने ए के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, ए को उसने ऑर्डर दे दिया कि भाई मुझे इतना रॉ मटेरियल आपसे चाहिए, प्राइस वगैरह सब जो था इनके बीच में तय हो गया। अच्छा, बी ने ऑर्डर देते टाइम ए को क्लियर कट बोला कि भाई ये जो मुझे सामान चाहिए ये मुझे इस पर्टिकुलर डेट तक चाहिए और इसमें कोई डिले नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर तेरा रॉ मटेरियल मेरे पास लेट आया तो मेरा पूरा मैन्युफैक्चरिंग शेड्यूल जो मैं बना के चल रहा हूं वो डिस्टर्ब हो जाएगा, और मेरा डिस्टर्ब हुआ तो आगे मैं फिर टाइम से सप्लाई नहीं कर पाऊंगा, या जिस सीजन के लिए मैं माल बना पा रहा हूं वो सीजन अगर थोड़ा सा भी कम छोट हो गया तो बेकार हो जाएगा। जैसे मान लो मैं दिवाली के लिए कुछ बना रहा हूं, तेरी डिले से मेरा वो दिवाली वाला सीजन खराब हो जाएगा।
yes sir
तो इसलिए कॉन्ट्रैक्ट में एक कंडीशन लिख दी गई कि भाई you have to make sure that you are giving me timely delivery of the goods.
yes sir yes sir
Are you okay with this? और अगर तूने इस टर्म को ब्रीच किया which is the essential condition of our contract with clear cut understanding, तो फिर तुझे मुझे डैमेजेस देने पड़ेंगे।
yes sir पड़ेगा
अच्छा, और प्लीज ध्यान में रखिएगा, फर्दर ये दोनों आपस में क्या कर सकते हैं, एक तो सिंपली ये लिख करके छोड़ सकते हैं डैमेजेस देने पड़ेंगे, और दूसरा ये क्या कर सकते हैं साथ में प्री क्वांटिफाई करके लिख सकते हैं।
yes sir
अच्छा, अगर ये प्री क्वांटिफाई करके नहीं लिखते हैं तो उस केस में डैमेजेस तो देने पड़ेंगे, बट वो डैमेजेस पर डिस्प्यूट हो सकता है और फिर वो कोर्ट सेटल करके बताएगी कितने।
yes sir yes sir
लेकिन अगर इन दोनों ने प्री क्वांटिफाई कर रखे हैं तो फिर डिस्प्यूट नहीं होगा, फिर तो क्लियर कट दोनों को पता था ना डिफॉल्ट होने पर क्या होगा, तो फिर वो लिक्विडेटेड डैमेजेस के नाम से बुलाए जाते हैं।
yes sir yes sir
Are you okay with this?
yes sir
Yes. अब बेटा सिचुएशन हमारे पास ये हुई, जरा ध्यान से सुनिएगा, ए और बी के बीच में पहले एक बात बताओ, क्या कोई सप्लाई का कॉन्ट्रैक्ट था?
yes sir yes sir
यस और नो? यस। किस, वो क्या कॉन्ट्रैक्ट था? सप्लाई ऑफ गुड्स,
good sir
मेरे एग्जांपल में, ठीक है ना, जिस कॉन्ट्रैक्ट में ए को बी को गुड्स सप्लाई करने थे, उस कॉन्ट्रैक्ट में as a part and parcel, उस कॉन्ट्रैक्ट के as an part and parcel ये शर्त लिखी हुई थी,
Yes sir.
Breach of contract को लेकर के ये क्लोज लगा हुआ था, यस।
Yes sir.
अब मान लेते हैं बेटा ये जो ए था वो डिफॉल्ट कर देता है, वो इसे टाइमली सप्लाई नहीं कर पाता। अब अगर ये इसे टाइमली सप्लाई नहीं कर पाता तो आप मुझे बताओ, टाइमली सप्लाई ना करने पर एज पर द कॉन्ट्रैक्ट इस आदमी को क्या बी को डैमेजेस की पेमेंट करनी पड़ेगी?
Yes sir. Yes sir.
यस। तो ये तो पे कर रहा है और बेटा बी के हाथ में ये इनकम हो गई, यस।
Yes sir.
अब जरा टेंशन ले लेना। अब बेटा बी को ये जो पैसा मिला, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट का वॉल्यूशन हुआ, डिफॉल्टिंग पार्टी ने ये पेमेंट करी।
Yes sir.
अब ये जो बी को पैसा मिला, इस पैसे की ऊपर बेटा जीएसटी लायबिलिटी को लेकर के इशू आए, ठीक है।
Yes sir.
और इशू ये आए बेटा, जीएसटी ऑफिसर का ये कहना था, ध्यान दीजिएगा, क्या जीएसटी ऑफिसर का ये कहना था, सुनो बी, तुम्हें ये जो पैसा मिला है, तुमने,
ये कंसिडर इसकी जीएसटी दो जो yes sir.
सुनना जरा ध्यान से, उसका ये कहना था कि तुम्हें ये जो पैसा मिला है, ये पैसा तुम्हें इस बात का मिला है कि तुमने बी को जो, ये ए को जो है वो सप्लाई करी है।
Yes sir. Yes sir.
अब बी कह रहा है भाई सप्लाई मैंने उसे कुछ नहीं करनी थी, उसने मुझे करनी थी और वो नहीं कर पाया, इसलिए मुझे ये पैसा मिला है। उसने बोला वो बात मुझे पता है, टेक्निकल बात, टेक्निकल बात समझो। ऑफिसर बोल रहा है बी को कि उसने तुम्हें सप्लाई नहीं करी टाइमली, तो उसका वो जो नॉन परफॉर्मेंस रहा, ठीक है, तुमने उसको टॉलरेट किया, तुमने उसको टॉलरेट किया और उस टॉलरेशन के बदले में तुम्हें यह पैसा मिला है, और क्योंकि टॉलरेशन के बदले में तुम्हें यह पैसा मिला है तो यहां पर para five E as per the officer applicable हो जाएगा और अकॉर्डिंगली आपने इस पैसे की जब प्राप्ति करी है तो जीएसटी की नजरों में आपने उसे सप्लाई ऑफ सर्विस करी है और अकॉर्डिंगली इस पर जो होगा आपको जीएसटी जो होगा वो देना पड़ेगा।
Yes sir. Yes sir. Toll rate आपको ये मिला है। Yes sir. तो ये सप्लाई ऑफ सर्विस सर्विस पड़ेगा।
Are you okay with this?
Yes sir.
Yes. अब सुनिएगा बेटा जरा ध्यान से। अब बी उसको बोला भाई बड़ी अजीब सी बात कर रहे हो, मैंने उसे तो, मुझे तो नहीं लगता मैंने कोई सप्लाई करी। उसने बोला हम दोनों ने क्या कोई एग्रीमेंट किया था जिसके अंदर मैंने ऑब्लिगेशन लिया हो? तो ऑफिसर बोला देखो हमने कहा तो था कि जरूरी नहीं है कि जो एग्रीमेंट हो वो हमेशा इंडिपेंडेंट हो।
Yes sir.
हमने क्या बोला था, ऐसा भी तो हो सकता है कि आपका कोई मेन कॉन्ट्रैक्ट है, उस कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट एंड पार्सल हो।
Yes sir.
तो उन्होंने बोला तुम्हारे main contract supply of goods का था, ये उसका एज अ पार्ट, दोनों के बीच में अरेंजमेंट है, और वो अरेंजमेंट है कि हाँ अगर उसने सप्लाई नहीं करी तो फिर वो तुम्हें ये लिक्विडेटेड डैमेजेस पे करेगा, तो अकॉर्डिंगली ये जो होगी वो supply of service para five E में बनेगी।
Yes sir.
ये ऑफिसर ने स्टैंड लिया। और बेटा इंडस्ट्री बड़ी परेशान थी इस बात को लेकर के, क्योंकि वो इस बात को प्रैक्टिकली डाइजेस्ट नहीं कर पाती थी कि वो ये इस केस में हम सप्लाई कर रहे हैं।
Yes sir.
मेरी बात समझ रहे हो? तो ये सीबीआईसी के पास क्लैरिफिकेशन के लिए भेजा गया कि क्या ऑफिसर ये जो स्टैंड ले रहे हैं क्या ये सही है। और बेटा बहुत बढ़िया क्लैरिफिकेशन सीबीआईसी ने दी, सुनिएगा जरा ध्यान से। उन्होंने कहा कि भाई साहब जरा ध्यान से सुनिएगा बेटा, उन्होंने कहा जी बी को कॉन्ट्रैक्ट में ये जो लिक्विडेटेड डैमेजेस रिसीव हुए हैं, this can not be said to be any consideration, this is in reality compensation. क्या चीज? This in reality is compensation.
Compensation. Compensation.
अब ये क्या बात हुई? अच्छा एक बात आप समझते हैं, जीएसटी किस पर आता है, कंसिडरेशन रिसीव पर या कंपनसेशन रिसीव पर?
Consideration.
कंसिडरेशन रिसीव पर। ये बात है as a matter of principle हमेशा ध्यान में रखिएगा बेटा, जीएसटी आएगा जब आपने सप्लाई करी और कंसिडरेशन रिसीव किया। If you have received other than consideration, compensation जैसे let's suppose, तो फिर compensation can never be subjected to GST, compensation can never be subjected to GST.
Yes sir.
अब बात लेकिन ये आ रही थी, ऑफिसर कह रहा था नहीं नहीं ये टॉलरेंस का कंसिडरेशन है। क्या कह रहा था ऑफिसर?
ये टॉलरेंस
टॉलरेंस का कंसिडरेशन है। ऑफिसर को टैक्स चाहिए तो वो इसको क्या कह रहा था, टॉलरेंस का काम किया है और ये उसका कंसिडरेशन है।
कंसीडरेशन
बट बी का क्या कहना था, भाई साहब ये कोई कंसिडरेशन नहीं है, ये तो कंपनसेशन है।
ये कंपनसेशन।
और बी इसके अलावा एक और दलील देता था बेटा, बी ये कहता था भाई साहब आप पहले तो ना क्लैरिटी ले लें, मैं उसके इस एक्ट को टॉलरेट करने के लिए बिल्कुल तैयार ही नहीं हूं। क्या बोला मैंने, बड़ी गहन बात बोल दी, मैं उसके इस एक्ट को टॉलरेट करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हूं।
यस सर। मैं टॉलरेट
वो कह रहा है जी मैंने इसके साथ जब ये सप्लाई ऑफ गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट किया था ना, तो मैंने बिल्कुल भी ये इंटेंट माइंड में नहीं रखी थी, गुड्स दे देगा तो बहुत बढ़िया, नहीं देगा तो लिक्विडेटेड डैमेजेस आ जाएंगे।
yes sir. Yes sir.
मेरी ये इंटेंट नहीं थी, मैं सिर्फ और सिर्फ क्या चाहता था, वो मुझे गुड्स टाइमली डिलीवरी दे, और अगर नहीं देता है तो मैं कतई उसके एक्ट को टॉलरेट करने के लिए तैयार नहीं हूं। तो this is not consideration for toleration of an act, this is rather than compensation for non toleration of his breach of contract.
Contract.
मेरी बात समझ में आया बेटा?
Yes sir.
यहां से ही आपको सेकंड पॉइंट पकड़ के चलना है। क्या टॉलरेशन ऑफ एन एक्ट का कंसिडरेशन मिलना वो एक अलग बात है, और नॉन टॉलरेशन में कंपनसेशन मिलना डैमेजेस का वो एक अलग बात है।
Yes sir. Compensation वो अलग बात।
And what is subject to GST?
Sir इस कंसिडरेशन में yes sir
Is consideration of tolerance, not any compensation for the non tolerance.
tolerance
तो उन्होंने ये पहली क्लैरिफिकेशन इशू करते हुए ये कहा लिक्विडेटेड डैमेजेस अगर किसी पार्टी को रिसीव होते हैं तो उसके ऊपर जीएसटी पिक्चर में नहीं आएगा।
नहीं आया।
पैरा फाइव ई तक कहानी जाएगी ही नहीं, यहां कोई सप्लाई का काम नहीं हुआ है, कोई टॉलरेशन का काम जो है वो यहां पर इन्वॉल्व नहीं है। Are you okay with this? Yes. चलिए सर्कुलर में पढ़ते हैं लिक्विडेटेड डैमेजेस को लेकर के लिखे गए वर्ड्स। लिक्विडेटेड डैमेजेस क्या ट्रीटमेंट दिया गया? नॉन टैक्सेबल। ठीक है, पढ़िएगा बेटा मेरे साथ साथ। सबसे पहले तो लिक्विडेटेड डैमेजेस होते क्या है? Compensation for loss suffered by a party to the contract due to breach और non performance of contract by the other party. ठीक है जी। फिर मैंने आपको बताया था कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में दो सेक्शन है, 73, 74। 73 ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वो क्या कहता है? Party suffered is entitled to receive compensation for the loss और डैमेजेस कॉस्ट टू हिम। ठीक है, और 74 क्या कहता है? कंपनसेशन वो स्पेसिफाइड किया जा सकता है कॉन्ट्रैक्ट में, अगर वो लिख दिया गया कि भाई इतना लॉस मिलेगा तो फिर उसको क्या बोलते हैं? Liquidated damages. लाइन कह रही है liquidated damages are a measure of loss and damage that the parties agree would arise due to the breach of contract. आप ध्यान से पढ़ना बेटा, the liquidated damages और penalty are not the desired outcome of the contract. By accepting the liquidated damages, the party aggrieved by the breach of contract cannot be said to have permitted or tolerated the deviation or non-fulfillment of the promise by the other party. वो बिल्कुल तैयार ही नहीं है इस बात के लिए कि वो ऐसा काम करे, ठीक है ना। In such cases liquidated damages are mere flow of money from the party who causes breach to the party who suffer loss or damage due to such breach. Last line आप साथ में पढ़ के बोले, such payment do not constitute consideration for a supply and are not taxable. इस लाइन को बेटा बॉक्स में कर ले, such payment do not constitute consideration for a supply. हाँ जी बेटा, एक लाइन में अगर बात करोगे तो बेटा लिक्विडेटेड डैमेजेस को उन्होंने बोल दिया जीएसटी नहीं लगेगा, और उसका की रीजन क्या दिया? की रीजन पूरे पैरा में मैंने आपको बॉक्स में क्या करवाया, की रीजन क्या है कि ये जो पैसा मिला है ये कंसिडरेशन नहीं है, ये कंसिडर ये क्या है फिर?
कंसिडरेशन का पार्ट नहीं। यस सर सर ये कंपनसेशन है।
ये कंपनसेशन है। Under GST what is taxable is when you are making a supply for consideration. तो आपको जो पेमेंट एज अ कंसिडरेशन मिलेगी only that can be subjected to GST. If you are receiving some payment but that is not a consideration, तो definitely that can not be subject to GST. आपको याद है जब हमने सप्लाई का डिस्कशन किया था तो मैंने आपको एक पॉइंट ये पढ़ाया था, मान लो आ, आपको कोई डोनेशन मिलती है, कोई डोनेशन मंदिर को जैसे डोनेशन मिलती है ना, लोग आते हैं डोनेशन, तो क्या डोनेशन के ऊपर मंदिर जीएसटी देगा?
यस सर नो
नो। ठीक है, क्यों?
क्यों?
वो consideration.
Donation is not a consideration. हमने पढ़ा था भाई सप्लाई होने के लिए क्या होता है कि सप्लाई जो होती है जिसमें कंसिडरेशन इन्वॉल्व हो, तो ये नहीं है कि पैसा मिल गया तो जीएसटी देना ही पड़ेगा। If what you have received is not consideration, like your donation, like your some, वो होती थी आपकी वॉलंटरीली पेमेंट्स, ठीक है।
Yes sir.
एक आदमी बेटा सड़क पर वायलिन बजा रहा है, लोग आते जाते जो है उसको सिक्के डाल जाते हैं, तो आप क्या बोलोगे उसे कंसिडरेशन मिला है? नो। क्यों? क्योंकि उसने वो जो एक्टिविटी क्या करी, वो अंडर कॉन्ट्रैक्ट करी? नो, वो तो ऐसे ही परफॉर्म कर रहा था, जिसका मन आया वो पैसे दे गया। तो प्लीज ध्यान में रखिएगा, कंसिडरेशन होता है अंडर कॉन्ट्रैक्ट, और जब तक payment in the nature consideration ना हो उसके ऊपर जीएसटी जो है वो नहीं आएगा। तो अब जितने भी आगे एग्जांपल्स चलेंगे ना बेटा, उन सबको आपके लिए समझना बड़ा आसान हो जाएगा अगर आप एक कीवर्ड याद रख लेंगे। मैं आपको अलग-अलग सिचुएशन दूंगा, पार्टी के पास पेमेंट आई होगी, आपको तय करना होगा कि वो जो पेमेंट उसके पास आई है क्या वो बाय नेचर कंसिडरेशन लग रही है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
अगर yes then GST will come into picture. अगर वो कंपनसेशन के नेचर की होगी तो फिर जीएसटी नहीं लगेगा।
तो जीएसटी नहीं आएगा। नहीं आएगा।
Are you comfortable? Yes.
Yes sir.
ये मैंने आपको क्रक्स बता दिया। अब बेटा इस ये जो सेकंड पॉइंट मैंने आपको क्रक्स निकाल के दिया है, इसके ऊपर पूरा सर्कुलर जो होगा वो मूव करेगा, ठीक है। अब आगे जाने से पहले बेटा पैरा फाइव ई पिक्चर में आने के लिए आप दो बातें याद रख लो। सबसे पहली बात, फर्स्ट पॉइंट, एग्रीमेंट में काम हुआ हो, ठीक है, और उस एग्रीमेंट में भी जो पैसा मिला हो वो बाय नेचर क्या होना चाहिए, कंसिडरेशन।
Yes sir. Consideration.
बस ये दो बातें ध्यान रखना। अब बेटा जब सीबीआईसी जब इस क्लैरिफिकेशन को इशू कर रही थी ना कि ये जो लिक्विडेटेड डैमेजेस हैं ये कंपनसेशन है, कंसिडरेशन नहीं है, तो आप पता है सीबीआईसी के माइंड में एक चीज हो रही, उन्होंने ये बोला अब जैसे ही हम लोगों को ये समझाएंगे ना कि कंपनसेशन पर जीएसटी नहीं लगता, तो लोग जीएसटी अवॉइड करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट में हो सकता है जो पैसा मिलेगा उसको नाम कंपनसेशन का देने की कोशिश करेंगे।
Yes sir. Yes sir. Compensation बोलेंगे।
बड़ी ऑब्वियस सी बात है, स्मार्ट हो आप भी, चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आपके भी क्लाइंट है, जैसे ही आपको ये नॉलेज मिल जाएगी भाई कंपनसेशन के ऊपर जीएसटी नहीं है, तो आपका दिमाग क्या कहेगा क्लाइंट को कि भाई तू ऐसा लिख ले कि ये जो मिल रहा है ये क्या है, कंपनसेशन।
Yes sir.
तो उनको इस बात का पता था, तो प्लीज ये ध्यान में रखिएगा सीबीआईसी इस बात को जानती है, आप कॉन्ट्रैक्ट में क्या नॉमेनक्लेचर देते हैं वो रेलेवेंट नहीं होता। कभी भी अगर लो पढ़ा जाता है तो आपने कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा वो रेलेवेंट नहीं होता, एक्चुअल में बाय नेचर वो क्या है वो रेलेवेंट होता है।
वो मिलने तो।
Are you okay with this? इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, इसलिए मैं जो भी सिचुएशन दूंगा आपको इवेल्युएट करना है। लैंग्वेज में कंपनसेशन कंसिडरेशन कुछ भी लिखा हो उस पर मत जाना, आप देखना आपके हिसाब से ये रियल में कंपनसेशन है क्या, अगर है तो जीएसटी नहीं है, अदरवाइज जीएसटी है। अब आपको मैं एक बात बताता हूं, थोड़े दिनों पहले एक कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ रहा हूं, उस कॉन्ट्रैक्ट में एक आर्किटेक्ट ने अपने क्लाइंट के साथ एग्रीमेंट किया। उस एग्रीमेंट में उसने ये लिखा जी आपको मैं आपके प्रोजेक्ट के लिए एक डिजाइन जो होगा वो तैयार करके दूंगा और उसमें मुझे तीन महीने लगेंगे, and for those three month of my activity services you are required to compensate me by paying fifty lakh rupees.
Yes sir.
आप मुझे बताना, अब इसने वर्ड क्या यूज किया? कंपनसेट मी, बट क्या वो कंपनसेशन ले रहा है?
No sir, consideration.
Answer is no. वो क्या ले रहा है?
Consideration.
कंसिडरेशन। वो क्या ले रहा है?
Service Come.
Consideration. Are you okay with this? तो प्लीज ध्यान में रखिएगा, आपके, आपके कॉन्ट्रैक्ट में आपने वर्ड क्या लिखे उससे नहीं चलेंगे, लीगल नेचर से जो होगा वो चलेंगे।
Contract उस पर।
अब बेटा इसके लिए मैं आपको एक इशारा और देता हूं, देखिएगा ये जो सीबीआईसी ने ऊपर एग्जांपल दिए थे, है ना, ये जो agreeing to the obligation to refrain from an act था, इसमें बेटा जो सेकंड एग्जांपल सीबीआईसी ने खुद लिखा था, इस पर ध्यान दो।
Yes sir.
क्या बिल्डर बिल्डिंग बना रहा था, साथ वाला क्या कह रहा था, भाई दस माले की मत बनाओ, हवा पानी रुक जाएगा हमारा।
Yes sir. Yes sir.
बिल्डर ने बोला नहीं मैं तो लीगली अलाउड हूं, मैं तो बनाऊंगा, नहीं तो मुझे लॉस होगा।
Yes sir.
तो इन्होंने क्या बोला, भाई जो तुम पांच बिल्डिंग नहीं बनाओगे उसके बदले में हम तुम्हें पैसा दे देंगे।
Yes sir. ये अमाउंट Yes sir.
और बेटा एग्जाम्पल में क्या लिखा था? कंपनसेशन। बट आप मुझे बताओ बिल्डर ने क्या उसे कोई डैमेज किया था, कोई ब्रीच किया था उसके साथ जो कंपनसेशन की बात आई? नहीं, उसने क्लियर कट एक स्टैंड अलोन एग्रीमेंट किया था, ठीक है जी मैं पांच माले नहीं बनाऊंगा, अपना रिवेन्यू वहां से छोड़ दूंगा, आप मुझे कंसिडरेशन दे दो।
Trade yes sir.
तो ये क्या है?
Sir consideration है।
कंसिडरेशन। तो बी वेरी क्लियर, ठीक है जी। अब मैं आपको सिचुएशन एक्सप्लेन करूंगा जो जो सीबीआईसी ने दी, और आप थोड़ा सा मेहनत करके इवेल्युएट करते जाइएगा कि ये जो पेमेंट मिली है does it seems to be consideration और कंपनसेशन।
Consideration
ठीक है बेटा, चलो अब बेटा सेकंड एग्जांपल जो उन्होंने यूज किया, अच्छा इसमें जो लिक्विडेटेड डैमेजेस मैंने फर्स्ट बताया ना बेटा, इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ट्रिपल स्टार लगा लो। वैसे तो नो पॉइंट्स है, बट इसके पूछे जाने के सबसे ज्यादा चांसेस है क्योंकि ये सबसे ज्यादा डिस्प्यूट में चल रहा था। ठीक है, अब second situation, compensation for cancellation of coal blocks. अब सुनिएगा इसकी कहानी क्या है बेटा। गवर्नमेंट ने कोल ब्लॉक्स का ऑक्शन किया, ठीक है, आप सभी जानते हैं जैसे होता है ना टेलीकॉम सेक्टर का ऑप्शन होता है, ऐसे ही गवर्नमेंट ने कोल ब्लॉक्स कोल माइनिंग के लिए जो था बेटा वो लाइसेंस इशू करने के लिए ऑक्शन किया। ऑक्शन में बिडिंग हुई और बिडिंग में मान लो एक्स वाई जो था वो जीत गया हाईएस्ट बिड दे करके, और बेटा उसने अपना गवर्नमेंट को जो है वो प्राइस पे कर दिया। गवर्नमेंट ने उसे अकॉर्डिंगली कोल माइनिंग के राइट्स दे दिए, ठीक है, और कंसिडरेशन जो था वो रिसीव कर लिया।
yes sir.
ये यूपीए गवर्नमेंट के टाइम की बात है वैसे, ठीक है। अब बाद में बेटा किसी व्यक्ति ने जो था वो कोर्ट में जो थी एक पिटीशन लगाई सुप्रीम कोर्ट के पास, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, और उसमें उन्होंने ये कहा गया कि गवर्नमेंट ने ये जिसको लाइसेंस दिया है ना, ये अनड्यू प्राइस बहुत चीप जो है वो उसे दिया है। उन्होंने वो जो ऑक्शन का प्राइस सेट किया ना बिडिंग का, वो जिस भी फार्मूले तरीके से सेट किया वो जानबूझ के कम रखा गया है, ठीक है। और उन्होंने बोला कि गवर्नमेंट के ऑफिसर ने ब्राइब ली है और कम रख करके इस तरीके से जो स्केयर रिसोर्सेज है उनको सस्ता दे दिया गया है, इंक्वायरी की जाए। और बेटा सुप्रीम कोर्ट ने इंक्वायरी कराई और सुप्रीम कोर्ट ने इंक्वायरी के बाद ये पाया कि हाँ भाई इसमें डिफॉल्ट रहा है। और बेटा कोर्ट ने ऑर्डर किया कि ये जो ऑक्शन है इसको कैंसिल समझा जाएगा, इसकी लीगल वैलिडिटी नहीं होगी। कोर्ट ने साथ ही गवर्नमेंट को फटकार भी लगाई कि आप ऑक्शन ट्रांसपेरेंट मैनर में करेंगे और ये जो ऑलरेडी हो गया है इसको कैंसिल करें और फ्रेश ऑक्शन करें और फ्रेश बिडिंग से ये दूसरे लोगों को जो है वो दिया जाए। मेरी बात समझ आई?
Yes sir.
यस। अब गवर्नमेंट ने बेटा सुप्रीम कोर्ट की इंस्ट्रक्शन के बाद फिर गवर्नमेंट ने अपना एक एक्ट बनाया, coal mine special provision act, जिसमें उसने ट्रांसपेरेंट बिडिंग वगैरह के जो है वो प्रोविजन लेट डाउन किए और फिर उनके हिसाब से उन्होंने फ्रेश बिडिंग करी और लेट्स सपोज अब की बार एबीसी उसकी बिडिंग जो है वो एक्सेप्ट हुई। ठीक है बेटा, चलिए अब बेटा एक बार छोटी सी एक बात बताओ, जो ओरिजिनल एलओटी था जिसको ओरिजिनल ऑक्शन में सैंक्शन कर दिया गया था उसने तो पैसे भी दे दिए थे, अब वो इस बात पर ऑब्जेक्शन उठाएगा कि नहीं कि मेरा ऑक्शन कैंसिल हो गया, मैं तो जीत गया था, वो ऑब्जेक्शन उठाएगा।
Yes sir. Yes sir.
बट आप इस बात को भी जानेंगे बेटा, सुप्रीम कोर्ट के कहने पर कैंसिल हुआ है तो वो कर कुछ नहीं सकता, ठीक है ना।
Yes sir.
हाँ, लेकिन वो एक बात जरूर चाहेगा, भाई साहब ठीक है आपने ऑक्शन कैंसिल कर दिया, लेकिन मेरा पैसा, मेरा पैसा मुझे मिलना चाहिए।
वापसी दो।
तो बेटा जब सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला ना कि आप फ्रेश ऑक्शन करोगे, तो गवर्नमेंट ने जब ये एक्ट बनाया तो उस एक्ट में फ्रेश ऑक्शन के भी प्रोविजन रखे और साथ में उसके एक सेक्शन से यह भी बोला कि जिनको पहले अलॉट कर दिया गया था उनको नुकसान ना हो तो उन्हें गवर्नमेंट की तरफ से सर्टेन मनी जो होगी वो एज अ कंपनसेशन जो होगी वो दी जाएगी, एज अ कंपनसेशन जो होगी वो दी जाएगी।
जाएगी।
अच्छा, जिनको ऑक्शन ऑलरेडी कर दिया गया था बेटा, उनको ऑक्शन करने के बाद जब अलॉटमेंट हो गई थी तो उन्होंने कुछ माइनिंग वाइनिंग करी भी होगी ना, तो उन्होंने बोला हम देखेंगे उन्होंने कितना बेनिफिट्स वगैरह ले लिया और कितना भी नहीं लिया, और अकॉर्डिंगली हम उनको जो होगा अमाउंट तय करके जो होगा वो कंपनसेट करेंगे।
Yes sir.
ठीक है बेटा, तो अब ये अमाउंट एक्स वाई को मिला। अब बेटा आपकी कहानी यहां स्टार्ट होती है। इस एक्स वाई को गवर्नमेंट से कुछ पैसे मिले, यस, इस एक्स वाई को गवर्नमेंट से कुछ पैसे मिले।
Yes sir.
अब बेटा इशारा समझ गए हो तो बताइएगा, ऑफिसर यहां पर इस एक्स वाई से क्या कह रहा होता होगा, देखो तुम्हें ये जो पैसा मिला,
ये आपका
तुम्हें ये जो पैसा मिला, ये
ये सप्लाई ऑफ सर्विस
वो क्या बोलेगा ऑफिसर, क्या बोलेगा, कंपनसेशन बोलेगा या कंसिडरेशन?
कंसिडरेशन बोलेगा।
कंसिडरेशन। और आपको पता है वो इसे बोलेगा कि भाई आपने आपका ये जो अलॉटमेंट हुआ था उसके कैंसिलेशन के एक्ट को टॉलरेट किया और उसके बदले में आपको ये अमाउंट मिला।
यस सर। मिला।
और बोलेगा आप भूल जाओ इसे कंपनसेशन लिखा गया या क्या लिखा गया, ये एक्चुअल में ऑफिसर बोलेगा कि आप टॉलरेट कर रहे हो और ये एक्चुअल में उस टॉलरेशन का कंसिडरेशन है और अकॉर्डिंगली इसको सप्लाई माना जाएगा, फाइव में सप्लाई ऑफ सर्विस मानूंगा, इसके ऊपर आप जीएसटी अठारह परसेंट का जो है वो पे करो।
Yes sir. आप GST. Yes sir.
ठीक है, अब आप मुझे बताना, फॉरगेट अबाउट इसे पेमेंट करते टाइम कंपनसेशन के नाम से दिया गया या किस नाम से दिया गया, आप सही में सोच के बताओ बेटा, क्या सही में एक्स वाई ने गवर्नमेंट के साथ कोई एग्रीमेंट किया?
Agreement. No sir.
नो, कोई एग्रीमेंट नहीं किया था कि हाँ मैं आपके इस तरीके का काम को, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये तो सुप्रीम कोर्ट ने कैंसिल किया जिसकी वजह से ये सिचुएशन अराइज हुई और उसको गवर्नमेंट ने जो है वो पैसे दिए।
Yes sir.
ठीक है, और दूसरे एंगल से भी बताना, क्या एक्स वाई जेड कभी भी ऐसी इंटेंशन रखता था कि मेरा अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाए तो मुझे ऐसे पैसे मिल जाए, आई विल टॉलरेट, ऐसी कभी भी वो इंटेंशन नहीं रखता था।
No. नहीं।
तो अकॉर्डिंगली सीबीआईसी ने क्या बोला, ये जो पेमेंट मिली है ये कंसिडरेशन नहीं है, इसको ये नहीं कहेंगे consideration of tolerance of cancellation, this is simple compensation and accordingly out of GST.
कंपनसेशन पे होगी। GST.
तो बेटा इसको लेकर के भी इन्होंने बोला it is non taxable. Are you okay with this? फटाफट से साइड पे पढ़ लेता हूँ। साल 2014 की बात है जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कैंसिल किए थे, फिर उसके बाद फ्रेश एलोकेशन किया गया फ्रेश लोगों को, और जो ओल्ड एलोटिस थे उनको कंपनसेशन 2016 में as per the Supreme Court instruction जो था वो दे दिया गया। ठीक है जी। अब सर्कुलर ने सिंपल सा लॉजिक पकड़ा, ये जो ओल्ड एलोटिस थे जिनको ये कंपनसेशन मिला है, देखिएगा लाइन पढ़िएगा क्या कह रहे हैं, there is no agreement between old allottees and government to tolerate act of cancellation and receive payment compensation as consideration. ऐसा कुछ है ही नहीं, तो this can not be said to be consideration for tolerance of cancellation, this is nature, by nature this is compensation.
Compensation.
Are you okay with this?
Yes sir.
चलिए let's proceed to the next one. ठीक है, थर्ड पॉइंट को बेटा अभी पेंडिंग रखता हूं, थर्ड को बाद में लूंगा, चौथे की बात करता हूं अब। Penalties imposed for violation of law, ये मैंने आपको सबसे शुरुआत में बताया था, रेड लाइट, ठीक है ना।
Low. Yes, red light.
तो डेफिनेटली वो जो है कोई कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट में काम हुआ ही नहीं है, तो this is also non taxable.
नहीं।
Reasoning पढ़ लेते हैं एक बार यहां से सर्कुलर की वर्डिंग की। चलो जी स्पीड लेते हैं। Penalty impose for violation of laws such as traffic violations या for violation of pollution norms और for other laws are also not consideration for any supply received and are not taxable.
Taxable. Taxable.
तो वो सब में से कुछ भी कंसिडरेशन नहीं कहा जा सकता। There is no agreement between the government and the violator specifying that violation would be allowed or permitted against payment of fine or penalty. There cannot be such agreement as violation of law is never a lawful object or consideration. Logic मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट हो ही नहीं सकता कि आप एक्ट को वायलेट करें और कहीं पैसा दे दूंगा।
Yes sir.
ठीक है जी, तो जो भी स्टैट्यूटरी पेनल्टी लगी है वो बेटा कभी भी डेफिनेटली जीएसटी में कोई टैक्स लायबिलिटी अट्रैक्ट नहीं करेंगी।
नहीं कर।
Are you okay with this?
Yes sir.
अच्छा, अब ये जो चौथा पॉइंट है इससे रिलेटेड एक एग्जांपल नीचे लिखिएगा बेटा। एक्चुअल में ये एक सिचुएशन थी जिसके ऊपर ये स्पेसिफिक पॉइंट इन्होंने दिया है। गवर्नमेंट ने बेटा क्या किया, ऑक्शन करी माइनिंग, Let's suppose उन्होंने जो है माइनिंग राइट्स को लेकर के ऑक्शन करी और एबीसी को लेट्स सपोज अल्टीमेटली वो माइनिंग लाइसेंस दे दिया गया। एबीसी ने उसके लिए रिक्विजिट कंसिडरेशन जो था वो गवर्नमेंट को पे कर दिया। अब पहले इतने में बताओ, गवर्नमेंट ने माइनिंग करी, लाइसेंस इशू किया और एबीसी ने कंसिडरेशन दे दिया। क्या गवर्नमेंट ने एबीसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है यहां पर?
Yes sir.
यस। और क्या कॉन्ट्रैक्ट के पर्सन, प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट के पर्सन में सप्लाई हुई है? यस।
Yes sir.
क्या गवर्नमेंट ने उसे कोई गुड्स दिए हैं?
No sir.
नो। तो ये एक्टिविटी गवर्नमेंट की क्या रही होगी? supply of service.
Supply service service
इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। यस। अच्छा, अब जब लाइसेंस दिया गया बेटा तो उस लाइसेंस में one of the condition of licence जो थी वो ये थी कि ये जो एबीसी होगा ये एक पर्टिकुलर क्वांटिटी की ही जो होगी वो माइनिंग कर पाएगा।
करेगा।
ठीक है, जैसे मान लो इसे माइनिंग लाइसेंस बेटा दो साल के लिए दिया गया और सैंड का माइनिंग लाइसेंस है मान लीजिए, ठीक है। अब ये आदमी क्या सोच सकता है, दो साल में ही सारा खोद डालू, यस और नो?
Yes sir.
तो गवर्नमेंट क्या कहती है, भाई ऐसा नहीं है, क्वांटिटी स्पेसिफाइड है कि तू जो होगा पर ईयर इतनी ही माइनिंग इसमें कर सकता है, ठीक है।
इतना नहीं, इतनी करेगा
और वो उससे ज्यादा ना करे इसके लिए कॉन्ट्रैक्ट में साथ में लिखा गया अगर तूने एक्सेस माइनिंग कर दी तो तुझको पेनल्टी जो होगी वो पे करनी पड़ेगी।
तो आपको पड़ेगी
अगर तूने एक्सेस माइनिंग कर दी तो फिर तुझे पेनल्टी जो होगी वो पे करनी पड़ेगी।
पड़ेगी।
एक्सेस माइनिंग अगर कर दी तो फिर तुझे रिक्विजिट पेनल्टी जो उन्होंने मेंशन कर दी वो जो होगी वो पे करनी पड़ेगी। Okay with this? Yes.
Yes sir.
अब इस एबीसी ने कर दिया डिफॉल्ट बेटा, इसने एक्सेस माइनिंग कर दी। गवर्नमेंट ने जब इसे गिल्टी पाया तो गवर्नमेंट ने फिर इससे वो एक्सेस माइनिंग के रिस्पेक्ट में जो पेनल्टी की बात लिखी थी वो गवर्नमेंट ने इससे कहा भाई पेनल्टी पे करो, इसने गवर्नमेंट को वो पेमेंट करी।
Yes sir.
अब आप मुझे बताओ ये वाली पेमेंट जो गवर्नमेंट के पास आई है किस वजह से आई है?
Sir excess mining.
एक्सेस माइनिंग की वजह से। अब मुझे एक बात बताओ बेटा, क्या इस पेमेंट को हम ये कह सकते हैं कि this is consideration received by the government for tolerating the act of excess mining of ABC?
No. No sir.
अगर इसको आपने ये कहा कि ये कंसिडरेशन है for tolerating the act of excess mining, तो फिर ये सप्लाई हो जाएगा, और सप्लाई हो जाएगा तो फाइव ई में सप्लाई ऑफ सर्विस में टैक्सेबल हो जाएगा।
Illegal है। Yes sir. Yes sir.
बट पॉइंट इज दैट क्या सही में ये पेमेंट आपने एज अ कंसिडरेशन के सेंस में रिसीव करी है या ये
No as a fine है
कंपनसेशन फाइन पेनल्टीज है?
पेनल्टी है।
कंपनसेशन फाइन्स पेनल्टीज है। अब बेटा इनके ऊपर जीएसटी आएगा या नहीं आएगा?
नहीं आएगा, नहीं आएगा।
नहीं आएगा, because GST is only when a payment is received as a consideration, not as a compensation, legal fines और पेनल्टी।
Consider.
तो यहां पर अकॉर्डिंगली कोई जीएसटी लायबिलिटी पिक्चर में नहीं आएगी।
गवर्नमेंट कभी सपने में भी ऐसा नहीं सोच रही होगी कि हाँ एक्सेस कर दी तो कोई बात नहीं, एज अ कंसिडरेशन पेनल्टी ले लेंगे, उन्होंने गलती से भी नहीं सोचा होगा, ये लीगल फाइन है, ठीक है जी। और उन्होंने इस पॉइंट में क्लियर कट बोल रखा है, जो ये वॉयलेशन ऑफ लॉ के लिए जो फाइन वगैरह लगाए जाते हैं, पेनल्टी लगाई जाती है, उनके ऊपर कोई जीएसटी नहीं आएगा। Are you okay with this?
Yes sir.
Yes. चलिए जी, फिफ्थ पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट, इस पर भी बेटा डबल स्टार लगा लेंगे, काफी अच्छा पॉइंट है। Notice pay recovery from employee, notice pay recovery from employee. अब ये क्या कहानी है, जरा सिंपल सी कहानी है बेटा, एक बात बताओ, मान लो मैं आपसे ये कहूं कि एबीसी कंपनी है,
Yes sir.
ठीक है, इसने जो है मिस्टर एक्स इसको हायर किया, ठीक है, और इसको उन्होंने एक अपनी कंपनी में जॉब दी। तो बेटा उस एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट के परसुएंस में मिस्टर एक्स जो होगा वो एबीसी को जो होगा वो सर्विसेज देगा, और एबीसी जो होगा वो बदले में उसे कंसिडरेशन के तौर पर जो होगी वो सैलरी जो होगा वो पे करेगी।
Yes sir. करेगा।
इनके बीच में बेटा कॉन्ट्रैक्ट कौन सा है? Employment contract. कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है?
एम्प्लॉयमेंट।
एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें मिस्टर एक्स एम्प्लॉई है एंड एबीसी जो है वो एम्प्लॉयर है। बेटा mister X as an employee ABC company को अपनी सर्विसेज दे रहा है और बदले में एज अ कंसिडरेशन वो सैलरी ले रहा है।
ले रहा।
आप मुझे बोलिएगा इस पर जीएसटी आएगा?
No sir.
नो। क्यों नहीं आएगा बेटा? बिकॉज एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट जिसमें एम्प्लॉय एम्प्लॉयर को सर्विस देता है वो शेड्यूल थ्री में लिखी हुई थी आउट ऑफ स्कोप। कहां लिखी हुई थी? आउट ऑफ स्कोप, शेड्यूल थ्री में। याद आता है क्या?
Yes sir.
यस, ठीक है जी। अच्छा, तो यहां कोई जीएसटी की लायबिलिटी बनेगी नहीं because this activity is out of scope of supply. अच्छा, आप कोई भी कंपनी बेटे जब किसी एम्प्लॉय को हायर करती है तो आजकल पता है अच्छे एम्प्लॉय मिलना बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। एक एम्प्लॉय को आ, मतलब हायर करने में कंपनी की अच्छी खासी एक्विजिशन कॉस्ट लगती है। क्यों? जनरली वो एचआर मैनेजर्स वो देखते हैं बाहर कंपनी होते हैं जो उनके थ्रू जो है वो एम्प्लॉयज हायर करते हैं, तो उनको वो पैसा देते हैं भाई, यस और नो।
Yes sir.
फिर जो एम्प्लॉय आता है उसकी ट्रेनिंग वगैरह करके मतलब कुछ पीरियड तक तो उसे सिखाना ही पड़ता है, यस और नो, यस।
Yes sir.
तो अगर ये एम्प्लॉय अचानक से ही छोड़ के चला जाए तो कंपनी को तो फिर दिक्कत हो जाएगी, वापस से उसके रिसोर्सेज वेस्ट हो जाएंगे।
Yes sir.
तो मेरे ख्याल से आप सभी जानते हैं कंपनी प्रैक्टिकली आज की डेट में क्या करती है, जब कभी एम्प्लॉय को हायर करती है तो एम्प्लॉयड एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में बेटा एक कंडीशन डाल देती है, ठीक है, क्या, जिसमें वो ये कहती है कि भाई साहब आपको हमने हायर किया है बट आप जो होगे अंडर बॉन्ड रहोगे for certain period.
Yes sir. Yes sir.
Let's suppose उससे उन्होंने छह महीने का जो है वो बॉन्ड साइन कराया है, उससे पहले आप नहीं छोड़ सकते, और अगर छोड़ोगे तो फिर आपको जो होगा वो हमें सर्टेन अमाउंट जो होगा वो पे करना पड़ेगा। आप सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, कंपनी ये पैसे क्यों ले रही है?
क्यों सर नुकसान ना छोड़ ना जाए वो।
वो छोड़ के जाएगा, फिर दूसरे को पकड़ने में उतनी उसकी वापस कॉस्ट लगेगी, मतलब सफर डैमेजेस होंगे उसको। यस, तो एज अ डेटरेंट मेजर वो बेसिकली ये जो है ये कंडीशन रखती है। अच्छा, और दूसरी बात बेटा आपको ये पता है, मान लो छह महीने के बाद अगर एम्प्लॉय जाए भी तो उसमें वो फर्दर क्या कहते हैं, ऐसा ना हो कि एक दिन सवेरे आप फोन कर दो मैं कल से नहीं आ रहा, तो आपको एक नोटिस पीरियड रहेगा, छोड़ना भी चाहते हो इस पीरियड के बाद तो आपको हमें एक महीने का कम से कम नोटिस देना पड़ेगा ताकि हम दूसरे को उस पीरियड में एक्वायर कर ले, हमारी रूटीन एक्टिविटी डिस्टर्ब ना हो।
यस, नोटिस पीरियड ना
और अगर आप रिक्विजिट नोटिस नहीं देते हैं तो फिर आपको हमें सर्टेन अमाउंट जो होगा वो पे करना पड़ेगा।
पड़ेगा।
मेरे ख्याल से ऐसे कॉन्ट्रैक्ट आप सभी की नॉलेज में है।
Yes sir, yes sir.
यस, तो दो बातें मैंने बोली, एक तो इतने पीरियड तक रहोगे ही रहोगे, नहीं तो डैमेजेस देने पड़ेंगे, और दूसरा छोड़ोगे उसके बाद भी तो भी एक सर्टेन पीरियड का नोटिस देके छोड़ोगे, अदरवाइज आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। तो बेटा ये वाली जो नोटिस वाली बात होती है ना कि नोटिस प्रॉपर देने के बाद ही छोड़ोगे नहीं तो डैमेजेस दोगे, तो इसको हम बोलते हैं नोटिस पे रिकवरी। क्या वर्ड क्लियर है, नोटिस पे रिकवरी?
Yes sir.
ठीक है जी। अगर रिक्विजिट नोटिस नहीं दिया तो आपसे सर्टेन पेमेंट की रिकवरी की जाएगी, उसको हम बोलते हैं नोटिस पे रिकवरी। अब इशू ये आया बेटा कि एक कंपनी का कोई एम्प्लॉय छोड़ गया और वो रिक्विजिट पीरियड का नोटिस देके नहीं गया, जिसकी वजह से कंपनी ने उस एम्प्लॉय से एक रिक्विजिट पेमेंट जो थी वो ले ली। तो बेटा अब एबीसी को ये पेमेंट मिल गई।
Yes sir.
अब ये जो पेमेंट मिली है इसके ऊपर जीएसटी का क्वेश्चन है और आपको इवेल्युएट करके अपनी जनरल नॉलेज पर बताना है बेटा कंपनी को ये जो पेमेंट मिली है, क्या कंपनी को ये पेमेंट एज कंसिडरेशन मिली है for tolerating the act of employee of not serving the notice.
Sir, as compensation मिली है।
ठीक है, अगर हमने ऐसे बोला कि ये है कंसिडरेशन फॉर क्या, tolerating the act of not serving the proper notice, तो फिर ये सप्लाई होगा और फाइव ई में सप्लाई ऑफ सर्विस होगा।
Yes sir.
लेकिन अगर आप कहोगे भाई ये पेमेंट कोई टॉलरेशन की पेमेंट नहीं है, ये तो नॉन टॉलरेशन का काम है और कंपनसेशन है, तो फिर जीएसटी से बाहर है।
Yes sir. बाहर
तो आप मुझे बताइएगा, आप इसे ठंडे दिमाग से सोच के बताइएगा, क्या कोई भी कंपनी क्या ऐसी इंटेंट रखती है कि एम्प्लॉय छोड़ जाए हमें पैसा दे जाए?
एज ए कंपनसेशन हुआ है। नो सर, नहीं होती।
नहीं, उनकी ऐसी इंटेंट नहीं है। ये इनफैक्ट लगाई ही क्यों जाती है? Because they don't want to tolerate the act of such act of employee.
Yes sir.
तो सीबीआईसी ने अकॉर्डिंगली बोला this payment again is not subject to GST.
GST.
Okay है, चलिए जी, पॉइंट नंबर फिफ्थ, नोटिस पे रिकवरी फॉर एम्प्लॉय जो कि की जाती है, या तो उसकी सैलरी का कोई अमाउंट फॉरफिट कर लिया जाता है, एडजस्ट कर लिया जाता है, या फिर बॉन्ड अमाउंट जो लिया जाता है वो लिया जाता है in the event of employee leaving the employment before the minimum agreed period.
Yes yes sir.
और उन्होंने बोला ये नॉन टैक्सेबल होगा। रीजन एक बार पढ़ लेते हैं quickly. The said amounts are recovered by the employer not as a consideration for tolerating the act of such premature quitting of employment, but as penalties for deciding, discouraging the non-serious employees from taking up employment and to discourage and deter such a situation.
Consideration.
Are you okay with this? Yes.
Yes sir.
अब बेटा जितने भी एग्जाम्पल मैंने कराए, मेरी कोशिश ये है कि आपको एक कॉमन थ्रेड याद रहे, कंपनसेशन है या कंसिडरेशन है।
Compensation.
Are you okay with this? और थोड़ी देर के लिए मैं एक बात और आपको बोल दूं बेटा, सीबीआईसी जो सर्कुलर से कह देती है वो क्या ऑफिसर्स के ऊपर बाइंडिंग होता है?
Yes sir. Yes sir.
यस, याद है कि नहीं?
Yes sir.
सीबीआईसी जो सर्कुलर से कह देती है वो ऑफिसर्स के ऊपर बाइंडिंग होता है।
Bye.
तो अब कोई भी ऑफिसर इस सर्कुलर के अगेंस्ट स्टैंड नहीं ले सकता, वो किसी असेसी को परेशान नहीं करेगा।
Yes sir.
तो आपको ये जो पढ़ा रहा हूं बहुत बढ़िया बात बता रहा हूं, आप अपने क्लाइंट्स को हैंडल करेंगे, आपके लिए बहुत बढ़िया बात है। कोई भी ऑफिसर अब आपसे बहस करेगा ही नहीं कि नहीं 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 ये कंसिडरेशन नहीं है, ये कंपनसेशन। आप बोल देना सीबीआईसी ने क्लियर बोल रखा है, this is not consideration, you can not tax it, issue is over. मैं बहस करूंगा ही नहीं आपसे आज की डेट में।
Yes sir.
ओके है? यस। चलिए अब जरा मैं ऊपर वाले थर्ड पॉइंट पर आ रहा हूं बेटा, चेक डिसऑनर फाइन और पेनल्टी। चेक डिसऑनर फाइन और पेनल्टी। अब बेटा इसकी बड़ी सिंपल सी सिचुएशन को ये विजुअलाइज करो बेटा। मान लो ए ने बी को कोई गुड्स या सर्विसेज की सप्लाई करी और क्रेडिट पर करी, लेट्स सपोज, ठीक है, उसने कोई भी गुड्स या सर्विस दी है और बी जो था इसको लेट्स सपोज वो पेमेंट जो है वो बाय चेक करता है, कहता है जी दस दिन बाद चेक लगा लेना। अब बी जो है बेटा उस चेक को जो है वो बैंक में प्रेजेंट करता है और बैंक से वो चेक जो है वो डिसऑनर होकर के वापस आ जाता है, जिसमें रीजन लिखा हुआ आता है इनसफिशिएंट फंड्स, ठीक है बेटा।
Yes
अब ये जो है ए, ये अपना कस्टमर को कहता है क्या तुमने चेक दिया वो डिसऑनर हो गया, ठीक है, होती होगी सिचुएशन, यस।
yes sir. Yes sir.
अब बेटा ऐसा ना हो इसके लिए इसने कॉन्ट्रैक्ट में लिख रखा होता है भाई पेमेंट बाय चेक में एक्सेप्ट तो करता हूं, लेकिन अगर डिसऑनर हुआ तो आपको जो होगी मुझे एक स्पेसिफाइड अमाउंट की पेनल्टी जो होगी वो पे करनी पड़ेगी, ठीक है।
तो मैं आपसे पड़ेगी।
और मान लीजिए क्योंकि बी का चेक डिसऑनर हुआ तो ए ने वो पेनल्टी के रिस्पेक्ट में एक अमाउंट उससे रिसीव किया, तो बेटा ए के पास आ गई पेमेंट।
Yes sir.
क्वेश्चन पे खड़ा हो गया, ये जो पेमेंट आई है ये consideration for tolerating the act of dishonour cheque, या this is a compensation, this is a compensation.
As a compensation. Compensation.
उसका रीजन बड़ा सिंपल है, सीबीआईसी ने बोला कोई भी आदमी ये चाहता ही नहीं है क्या कि चेक डिसऑनर हो, चेक डिसऑनर हो, तो वो ये जो पेनल्टी दे रहा है this is not for tolerating dishonoured cheque, this is rather a compensation he is receiving for not tolerating this act of dishonor.
कि उसका पैसा ना आए। Yes sir.
Are you okay with this?
Yes sir.
तो ये भी सीबीआईसी ने बोला। अच्छा, और एक बात और बोलना बेटा, जब ए ने बैंक में ये चेक प्रेजेंट किया होगा और ये चेक डिसऑनर होकर के आ गया होगा उसके बैंक से उसके पास, तो बेटा क्या बैंक वाले ने ए से भी पेनल्टी ली होगी?
Yes sir.
यस। बैंक वाला क्या कहेगा, आपका चेक आया, मैंने इसे क्लियरिंग के लिए भेजा, वहां इनसफिशिएंट फंड्स की वजह से वापस आ गया, यस और नो, फिर मैं आपको कुरियर करके इंफॉर्म कर रहा हूं डिसऑनर हो गया, यस और नो, यस, मैं ऐसा करना नहीं चाहता, हुआ आपको ये पेनल्टी जो होगी वो देनी पड़ेगी।
Yes sir. पड़ेगी।
अब बैंक ने पैसा रिसीव किया, बताओ, बैंक कंसिडरेशन रिसीव कर रहा है या कंपनसेशन ही है?
No sir. Compensation
कंपनसेशन ही है। वैसे मैं आपको बताऊं, यहां पर हो सकता था कहने वाले ये कह देते नहीं बैंक की तो रूटीन एक्टिविटी है तो बैंक को तो ये कंसिडरेशन ही आ रहा है, लेकिन प्लीज ध्यान में रखिएगा सीबीआईसी ने क्लियर कट अपने सर्कुलर में ये लिखा है कि आपकी ये जो डिसऑनर वाली पेनल्टी है ये सप्लायर को मिली हो या बैंक को मिली हो, दोनों ही केसेस में कंपनसेशन की सेंस में ट्रीट की जाएगी, जीएसटी लायबिलिटी नहीं आएगी।
yes sir. Compensation होगी।
पढ़िएगा पॉइंट को, cheque dishonour fine and penalty. The fine और penalty that the supplier और अ बैंकर इंपोजेस, ठीक है, हाईलाइट किया मैंने, that the supplier और a banker imposes for dishonour of a cheque is a penalty imposed not for tolerating the act, but it is a fine or penalty imposed for not tolerating, penalizing and thereby deterring the discouraging such an act or situation. Therefore, check dishonor, fine or penalty is not a consideration for any service and not taxable. Are you okay with this? What is important here to remember is, बेटा सप्लायर ने अपने कस्टमर से जो लिया वो भी और बैंकर ने जो लिया वो भी, दोनों ही जो होगा वो कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। Are you okay with this?
Yes sir.
चलें आगे, चलिए।
Yes sir.
Six point, compensation for not collecting toll charges. अच्छा आप डिस्कशन है, जरा देखिएगा, यहां Chart फॉर्मेट में बना देता हूं। बेटा गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने let's suppose India Bull Real Estate Company, ठीक है, सुना ना, यस, शेयर प्राइसेस बहुत गिरे हुए हैं इसके आजकल, सट्टा वट्टा तो नहीं मारते।
Yes sir.
चलो, तो गवर्नमेंट ने क्या किया, India Bull Real Estate Company को जो है वो ये कहा कि भाई तुम यहाँ पर एक टोल मतलब एक रोड बना दो, ठीक है, हाईवे बना दो।
Yes sir.
इंडिया बुल रियल एस्टेट वाले ने बोला अच्छा ठीक है, क्या पैसे दोगे? गवर्नमेंट ने बोला पैसे नहीं देंगे कुछ भी, फ्री में बनाना है।
Toll आपका।
हाँ, लेकिन क्योंकि तुम्हारे पैसे लगेंगे तो तुम रेवेन्यू के तौर पर क्या करोगे, हम तुम्हें दस बीस साल के राइट दे देंगे कि इस रोड पर तुम टोल जो है वो कलेक्ट कर सको। इंडिया रियल एस्टेट वाला बोला ये काम ठीक है, तो बेटा इसने अपना वो बना दिया हाईवे। अब यहां से जो यूजर्स जाएंगे गाड़ी लेकर के उनसे इसे क्या मिलेगा, Toll charges.
Toll.
अब आप मुझे बताओ, इंडिया बुल रियल एस्टेट वाला इन लोगों को
Service.
कोई सप्लाई कर रहा है नहीं कर रहा है? यस, क्या सप्लाई है भाई?
Yes sir. Supply service.
मेरी रोड है, मेरा राइट है, तो मैं आपको असेस टू रोड दे रहा हूं और बदले में ये पैसे ले रहा हूं। This is a supply of service activity, ठीक है। अब हुआ क्या बेटा, जब गवर्नमेंट ने डीमोनेटाइजेशन किया तो डीमोनेटाइजेशन होते ही लोग जो है बेटा इधर उधर भागे, क्या करने के लिए,
Yes sir.
पैसे डलवाए।
पैसे बैंक में डिपॉजिट कराने के लिए, गाड़ियाँ भर भर के पैसे इधर उधर जा रहे हैं। तो वहाँ पर डीमोनेटाइजेशन के पीरियड के टाइम पर सरकार ने जो था वो इंडिया बुल रियल एस्टेट वालों को ये बोला कि देखो ये क्योंकि हमने ऐसा काम कर दिया अचानक से ही लोगों को बिना बताए, तो अब ये लोग बहुत आएँगे, तो तुमने क्या करना है इस पीरियड में जब कोई टोल नहीं लेना। तो आउट स्टेशन का कोई दिल्ली रहता है, वो घर जाएगा अपने वहाँ बैंक में जाके पैसे जमा कराएगा एंड सो ऑन, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि तुम जो होगा तो मुझसे कोई भी टोल चार्जेस नहीं लोगे। तो उन्होंने बोला तो हमसे बेकार में ही बनवा लिया तुमने। तो बोला नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, तुम्हारा जो नुकसान होगा वो हम नुकसान नहीं होने देंगे, तुमने उन लोगों से नहीं लेना, तुम हमें आइडिया दे दो कि तुम्हें मंथली कितना टोल कलेक्शन आता है, ठीक है, उतना पैसा जो होगा उस पीरियड के दौरान जो होगा वो हम तुम्हें देंगे।
Yes sir.
तो तुमने यूजर से नहीं लेने, लेकिन तुम्हारा जो भी मंथली बनता है वो तुम बताओ हमें, वो पैसा, उतना पैसा हम तुम्हें देंगे, हम तुम्हें कंपनसेट कर देंगे for your loss of revenue. किस चीज के लिए? For loss of your revenue. तो अब गवर्नमेंट ने बेटा इंडिया बुल रियल एस्टेट को ये पेमेंट कर दी, और पेमेंट किस नाम से करी?
Compensate
कंपनसेशन। बट ये कंपनसेशन किस चीज की तरफ है? Towards the loss of revenue. और बेटा क्वेश्चन आया, अब ये जो पेमेंट इनको मिली है, इस ये कंपनसेशन है बाय नेचर या ये कंसिडरेशन है?
consideration sir.
कंसिडरेशन। अरे वाह, मुझे उम्मीद नहीं थी इसका आंसर पहली बार में आप सही बोल दोगे, बट बहुत अच्छा लगा। नाम को तो आपने वैसे ही नहीं सोचना, मैंने बताया आपको रियल नेचर सोचना है।
Yes sir.
बेटा रियल नेचर में क्या हुआ है, इंडिया बुल रियल एस्टेट को जो पैसा इनसे मिलता वो उनसे मिलने की बजाय गवर्नमेंट से मिला है।
से मिलना था, गवर्नमेंट से मिला।
और गवर्नमेंट ने क्योंकि यही बोला ना कितना कलेक्शन होता था बताओ, इतना होता था, तो वो उनसे नहीं लेना, हम देंगे।
Yes sir.
तो ये नाम चाहे कुछ भी दिया हो, बट एक्चुअल में दिस इज व्हाट कंसिडरेशन। तो अकॉर्डिंगली उन्होंने बोला सीबीआईसी ने कि ये जो होगा ये टैक्सेबल रहेगा, nomenclature is not at all relevant. चलो पढ़ते हैं बेटा पॉइंट को। उन्होंने इसको बोला है this is taxable. In the wake of demonetisation, NHAI, National Highway Authority of India, directed the concessionaire toll operator to allow free access of toll roads to the user from 8 November 2016 to 1 December 2016। याद है बेटा ये डिमोनेटाइजेशन वाला पीरियड?
बहुत याद है।
हाँ जी, ये तो याद रहेगा ही। For which the loss of toll charge was paid as compensation by NHAI as per the instruction of Ministry of Road and Transportation Highways. The toll reimbursements were calculated based on the average monthly collection of the toll. तो बेटा ये जो पेमेंट जा रही है ये बेसिकली जो उधर से मिलता उसको फिलअप करने के लिए जा रही है। तो इसलिए उन्होंने क्या बोला कि टोल ऑपरेटर जिनको ये टोल चार्जेस मिले हैं during this period, the service of access to road और bridge continue to be provided without collection of toll from user. Consideration came from the project authority. Such receipt shall remain taxable in the hand of toll operator. तो ये लास्ट लाइन का मतलब क्या हो गया, ये जो पैसा मिला ये क्या है, कंपनसेशन नहीं है, ये बेसिकली कंसिडरेशन ही है। Are you okay with this?
Yes sir.
चलिए प्रोसीड करते हैं बेटा नेक्स्ट पॉइंट पर। Seven point, fix capacity charges for power.
ठीक है जी। अब अच्छा, ये जो सेवंथ पॉइंट है बेटा, इसको पढ़ने से पहले एक एडिशनल पॉइंट आपको मैं मेंशन कर देता हूं। सर्कुलर ने तो उसको नहीं बोला, लेकिन मैं आपको बोल देता हूं बेटा, अगर ये कुछ ना हुआ होता डिमोनेटाइजेशन, तो नॉर्मली क्या होता, टोल चार्जेस क्या यूजर पे करते, ठीक है, यूजर जाता और वो पे करता।
Yes sir.
अब वो कंसिडरेशन है क्या उस पर जीएसटी की लायबिलिटी आती?
Yes sir.
Yes. लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं बेटा, एक्चुअल में टोल चार्जेस जो है वो जीएसटी से एग्जेम्प्ट है। एक्चुअल में जो टोल चार्जेस हैं वो जीएसटी से एग्जेम्प्ट है। अब मैं ये नहीं कहूंगा, आपको याद दिलाना चाहता हूं, ठीक है, आपको जब एग्जम्पशंस वगैरह पढ़ोगे तो वहां पर ये बात जो होगी वो क्लियर कट लिखी हुई मिलेगी बेटा। इसके लिए एंट्री नंबर 23 है, एग्जम्पशन नोटिफिकेशन 12/2017 की, जिसमें ये टोल चार्जेस जीएसटी से एग्जेम्प्ट है। और बेटा अगर ये टोल चार्जेस एग्जेम्प्ट है, आप यूजर से लेते एग्जेम्प्ट है, आपने यूजर से नहीं लिया गवर्नमेंट के कहने पर, Government ने वो टोल चार्जेस दिए, तो भी क्या ये एग्जेम्प्ट रहेंगे?
Yes sir. तो भी exam. Yes sir.
Yes. अब सर्कुलर ड्राफ्ट करते टाइम उनके माइंड में ये पॉइंट शायद मिस हो गया होगा, बट मैंने आपको रिकनेक्ट करके बता दिया, एक्चुअल में टोल चार्जेस वो एग्जेम्प्ट है, तो एग्जेम्प्ट होने की वजह से जीएसटी नहीं लगेगा।
Yes sir.
अब एग्जाम में अगर पूछा जाएगा जीएसटी क्यों नहीं लगा, तो आप क्या लिखोगे? क्योंकि ये कंपनसेशन है, आप कंसिडरेशन है, Service है, पर एग्जम्पशन की वजह से जीएसटी नहीं देना।
No sir, exam है। Yes sir. Yes sir.
Are you okay with this?
Yes sir.
Yes. चलिए अब सेवन पॉइंट का डिस्कशन करते हैं, फिक्स कैपेसिटी चार्जेस। ठीक है, अब इसमें क्या है बेटा, इसमें उन्होंने कहा कि भाई साहब ये टेबल देखना बेटा, सप्लाई हो रही है electricity by power generating companies, let's suppose Tata Power, Adani Power, ये फ्रॉम की बजाय टू करो, पावर जनरेटिंग कंपनी जो है वो सप्लाई कर रही है टू स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड या फिर डिस्कॉम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज। ठीक है, एंड दूसरी लाइन क्या कह रही है, फिर वो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड या फिर डिस्कॉम वाले जो है वो फर्दर सप्लाई कर रहे हैं किसको, टू the individual consumer. तो बेटा पावर जनरेटिंग कंपनी ने किसको दी, state electricity board distribution companies को, और उन्होंने आगे सप्लाई करी किसको, कंज्यूमर को।
Yes sir.
तो जैसे मैं कहूं कि मैं यहां टाटा पावर है और यहां आपकी let's suppose BSES करके कंपनी आ गई, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, तो टाटा पावर बीएसईएस को सप्लाई कर रहा है, ठीक है, और बीएसईएस जो है वो आगे let's suppose mister x, हम जैसे जो यूजर्स हैं उनको वो सप्लाई कर रही है।
Yes sir.
अच्छा, अब आपके लेवल पर जैसे सिंपल बात करता हूं बेटा, बीएसईएस जब आपको इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन देती है तो आपको इस इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी बिल में बेटा वो आपसे दो चार्जेस लेते हैं, एक तो फिक्स चार्ज होता है यस और नो?
Yes sir. Yes Yes sir.
और एक वेरिएबल चार्ज होता है। फिक्स Charge में वो क्या कह रहे होते हैं भाई साहब, इतना बिल तो आएगा ही आएगा।
Yes sir. आएगा आएगा
और बेटा मैं दिल्ली में केजरीवाल के एंगल से बात नहीं कर रहा हूं, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं, ठीक है। तो यही होता है ना नॉर्मल सिस्टम, तो भाई इतना बिल तो आएगा ही आएगा, चाहे आपने यूज किया हो या फिर नहीं किया हो।
आएगा।
और उससे ऊपर वो डिपेंडिंग अपॉन यूसेज जो होगा वो पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम के हिसाब से वेरिएबल चार्जेस भी रहते हैं।
Yes sir.
यस और नो? तो बेटा ये जो भी सिस्टम होता है ना, पावर जनरेटिंग कंपनी जब बीएसईएस को देती है तो वो भी उससे यही लेती है कि एक फिक्स चार्ज रहेगा और बाकी जितना आप हमसे लोगे।
Yes sir.
और ऐसे ही बीएसईएस जब आगे कंज्यूमर को देती है तो वो भी दो चार्जेस लेती है, ये फिक्स चार्ज रहेगा और ये वेरिएबल, ठीक है।
एक बार
अब आपके लिए क्वेश्चन ये है बेटा, बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये जो फिक्स चार्ज है ये किस बात का लिया जा रहा है,
ये जो उसको सर्विस।
ये कंसिडरेशन है या नहीं है?
Yes sir.
है, यस।
Yes sir.
अच्छा, कोई अगर ये कहे कि ये फिक्स चार्ज तो बेसिकली इस बात का लिया जा रहा है आ, कि ये जो है ये कंपनसेशन है for not consuming the minimum electricity, तो क्या वो ठीक कह रहा है या गलत कह रहा है?
No sir. गलत सर।
गलत कह रहा है भाई। Company is very much clear and लेने वाला is also very much clear कि मेरे को दो चार्जेस इस सप्लाई के बदले में देने हैं।
यस सर। देने पड़ेंगे।
यस और नो? तो बेटा सर्कुलर ने अब यहां को लेकर के ये क्लैरिटी दी कि ये जो फिक्स चार्ज है, ये जो फिक्स चार्ज है, आप ये नहीं कह सकते कि ये कंसिडरेशन नहीं है।
Yes sir.
This is also a part of the consideration. तो ये टोटल हिस्सा कंसिडरेशन है, बट लेकिन at the same point of time circular ने ये भी बताया इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई जीएसटी में एग्जेम्प्ट है।
Yes sir.
मतलब तो चाहे ये टोटल कंसिडरेशन हो, बट क्योंकि सप्लाई एग्जेम्प्ट है तो GST will be exempt.
Yes sir. Exempt.
Yes और नो?
Yes sir.
यस। तो नीचे वाली लाइन देखो, उन्होंने क्या लिखा, both the components of the price, minimum fix charge and capacity charges and the variable energy charges are charge for sale of electricity. ठीक है जी, तो ये इलेक्ट्रिसिटी के सप्लाई चार्जेस हैं and are thus not taxable.
No
Taxable क्यों नहीं है? एज इलेक्ट्रिसिटी is exempt.
exempt from
तो ये कंपनसेशन के एंगल से नहीं कह रहे, ये है तो कंसिडरेशन, बट क्योंकि वो सप्लाई ही एग्जेम्प्ट है तो फिर टोटल जो है वो एग्जेम्प्ट है।
ये exempt. Yes sir. Yes sir.
Are you okay with this? तो इसके आंसर में मैंने सिंपल यहां लिख दिया forms part of value of supply.
Yes sir.
ठीक है, ये सप्लाई की वैल्यू में आएंगे पर एग्जेम्प्ट है बिकॉज इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई एग्जेम्प्ट है।
Yes sir.
कंफर्टेबल?
Yes sir.
चलिए next one, eight point, triple star, very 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 important. Late payment surcharge और fee collected by any service provider for late payment of bills. भाई साहब एयरटेल, आपके पास बेटा कौन सा मोबाइल कनेक्शन है?
एयरटेल।
हाँ, अच्छा जी, चलो तो आप है मिस्टर एक्स और इधर है एयरटेल टेलीकॉम कंपनी। तो बेटा आपने इनसे टेलीफोन कनेक्शन लिया, तो ये आपको टेलीफोनी सर्विस दे रही है और बदले में आप उस सर्विस का जो बिल आता है, रिक्विजिट बिल, वो जो है वो पे करते हैं।
यस सर। Yes sir. कर रहे हैं।
Are you okay with this? Yes.
Yes sir.
अच्छा एक बात बताओ, आपकी कॉल्स कितनी करी उसके हिसाब से बिल आएगा, या कॉल्स नहीं भी करो तो भी कुछ मिनिमम बिल आएगा?
तो भी मिनिमम आएगा बिल।
तो भी आएगा।
Yes sir.
अच्छा वो जो मिनिमम बिल है
As a consideration.
वो कंसिडरेशन है या नहीं है?
Yes sir.
नहीं है, अभी आपने ऊपर समझा। यस, मिनिमम Bill भी कंसिडरेशन है और जो वेरिएबल होगा वो भी कंसिडरेशन है।
Yes sir. Consideration.
चलो जी, अब बेटा आपके पास बिल आ गया, ठीक है। अब बिल जब भी आएगा तो आपको एक डेट बताता है, इस डेट तक पे कर देना, और साथ में आपने देखा होगा उसमें लिखा आता है अगर आपने ड्यू डेट तक पे नहीं किया, लेट पेमेंट करोगे तो उसमें एक लेट फीस का मेंशन होता है,
Yes sir. Yes sir.
देखा होगा? यस, ठीक है ना।
Yes sir.
ये जितनी भी यूटिलिटीज कंपनीज हैं इनके बिल्स आते हैं तो उसमें लिखा होता है भाई अगर आपने लेट पेमेंट किया तो आपको लेट पेमेंट करने पर जो होगा ये लेट फीस, कईयों में बेटा ये सरचार्ज के नाम से लिखी हुई आ जाती है, आपको ये पे करना पड़ेगा। कईयों के केस में पेनल्टी के नाम से लिखी हुई आ जाती है,
Fine.
ठीक है। कईयों में इंटरेस्ट के नाम से जो है वो लिखी हुई आ जाती है कि भाई लेट पेमेंट कर रहे हो तो फिर इंटरेस्ट जो होगा वो पे करना पड़ेगा।
पड़ेगा।
Are you okay with this? वैसे नॉर्मली अगर बात करूं तो टेलीफोन, इलेक्ट्रिसिटी बिल्स वगैरह उनके केस में बेटा ये इस नाम से आती हैं, लेट फीस वगैरह के नाम से, है ना। लेकिन कोई गुड्स का सप्लायर जनरली जब किसी को गुड्स देता है तो गुड्स देते टाइम वो कहता है कि भाई इस डेट तक पेमेंट कर देना, नहीं पे करोगे तो बिल में नीचे लिखा रहता है कि आपको डिले जो करोगे उसको इस परसेंट रेट्स के हिसाब से इंटरेस्ट जो होगा वो चार्ज किया जाएगा, ठीक है।
जाएगा।
तो ये हमारे पास डिफरेंट नाम से है। खैर नाम से मुझे कभी भी कंसर्न है ही नहीं, वो किसी भी नाम से ले। हमारा इस डिस्कशन का ये है बेटा। अब कस्टमर लेट होते ही होंगे,
यस सर।
सारे नहीं लेकिन एक रीजनेबल नंबर ऑफ कस्टमर बेटा एक्चुअल की बात है कि लेट होते हैं।
होते हैं।
तो बेटा एयरटेल को जो लेट हुए उनसे ये पैसे की प्राप्ति होती है। तो ये जो पेमेंट रिसीव हुई एयरटेल को,
Yes sir.
late fees, penalty, interest, whatsoever, इसके लिए अब क्वेश्चन है, ये जो है ये
या कंसिडरेशन।
कंपनसेशन है,
या कंसिडरेशन।
आप मुझे लेट पे कर रहे हो, ये उस चीज का कंपनसेशन है या ये कंसिडरेशन है for tolerating the act of delayed payment by the customer.
Consideration.
क्या फर्क पड़ेगा? If it is a compensation तो no GST, but if it is a consideration for tolerating the act of belated payment तो फिर इसके ऊपर जीएसटी आएगा।
Sir consideration हो तो कंपनसेशन हो तो जीएसटी नहीं आएगा। GST आएगा।
बताओ जी, कंपनसेशन है या कंसिडरेशन है?
कंसिडरेशन।
कंसिडरेशन। अच्छा आपसे मैं पूछूंगा लॉजिक आपको क्यों लगता है कि ये कंसिडरेशन है? What possible logic you can think of?
सर इसमें कुछ ना कुछ होता ही है, मतलब यस सर, उसमें कोई इंटेंशन नहीं थी।
चेक डिसऑनर हुआ था, चेक डिसऑनर हुआ था, तो हमने क्या बोला था, वो कंसिडरेशन है या कंपनसेशन?
Compensation.
कंपनसेशन। तो पर यहां आप क्यों कह रहे हो कि ये कंसिडरेशन है? सुनो, अब सीबीआईसी ने बोला इसको हम कंसिडरेशन मानेंगे, इसको हम कंसिडरेशन मानेंगे।
Yes sir.
अब क्या थॉट प्रोसेस रहा होगा, थोड़ा बहुत हम सोचे कि भाई उस केस में कंपनसेशन कह रहे थे, इस केस में कंसिडरेशन कह रहे हैं, यहां ऐसा क्या फर्क आ गया? उन्होंने बोला देखो चेक अगर आप दे गए थे, आपको हमने एक डेट कही होगी, आप उस डेट का चेक दे गए थे, तो हम तैयार थे उस डेट तक हमें मिल जाए, और हम ये नहीं चाहते कि चेक कभी भी डिसऑनर हो, बैंक में हमारा नाम खराब होता है, हम आपके उस एक्ट को एक्सेप्ट करने के लिए कभी भी तैयार नहीं है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
बट अगर बात यहां की करें कि हमने आपको सप्लाई करी, आपको हमें पैसा देना है, तो हम प्रैक्टिकली इस बात को समझ के चलते हैं, कस्टमर कैसा भी हो, जेन्युइन भी हो, तो भी डिले इन्वॉल्व हो सकती है। एयरटेल वाला लेके चलता है, क्यों?
Yes sir.
क्योंकि उसे पता है वो भी किसी का कस्टमर है, वो भी बहुत बार खुद उन लोगों को पेमेंट करने में डिले हो जाता है।
Yes sir. होता है।
यस और नो? यस।
Yes sir.
तो इस लॉजिक को रफली उन्होंने पकड़ा है। अच्छा, अब आप बाल की खाल मत उधारना मेरे सर, आप कहोगे नहीं नहीं सर हम तो उसी लॉजिक पर, तो बेटा थिन लाइन ऑफ डिफरेंस होगी बेशक, लेकिन डिफरेंस है। सीबीआईसी इसको पकड़ के चल रहा है, वो कह रहा है कि नहीं नहीं भाई साहब, यहां पर यह प्रिज्यूम किया जाता है और ये नेचुरल सी बात है, किसी भी आदमी से पूछ लो। अच्छा, उन्होंने शायद प्रोबेबल एक रीजन और पकड़ा होगा। एक बात बताओ, अगर इसने मुझे डिलेट पेमेंट कर दिया तो मेरा पर्टिकुलर माइंडसेट क्या होता है, इसने मुझे पंद्रह दिन लेट पैसे दिए, इसको आगे जिंदगी में मैं माल ही नहीं बेचूंगा, मैं इससे डील ही नहीं करना चाहूंगा, क्या मेरा ऐसा माइंडसेट होता है? नो। क्या मैं उससे फिर भी नेक्स्ट टाइम डील करना चाहूंगा? यस। कहने का मतलब मैं उसके इस एक्ट को टॉलरेट करने को मेंटली तैयार हूं।
तैयार हूँ।
कंपनी अगर कस्टमर सब्सक्राइबर पैसा नहीं दे रहा है टेलीकॉम कंपनी, तो बेटा कंपनी के पास पूरी पावर है, वो उसका कनेक्शन बंद कर सकती है। बट एक बात बताओ, कंपनी क्या करती है? आपका कनेक्शन बंद नहीं करती, सिर्फ क्या होता है, कुछ दिन तक तो आउटगोइंग भी चालू रखती है।
Outgoing. Outgoing. Yes sir.
सिर्फ क्या करती है, आपके कान में एक इरिटेटिंग टोन बजाना स्टार्ट कर देती है। आप जब भी, भी किसी को कॉल करोगे तो कॉल लगने से पहले एक फीमेल आपको बोलती रहेगी, शर्म नहीं आती, फोन का बिल आउटस्टैंडिंग है, पे कर दो, नहीं तो इतने दिनों बाद डिस्कनेक्ट।
Yes sir.
ऐसे ही होता है ना, तो कई दिनों तक तो वो आपको ऐसे याद दिलाते हैं सता करके, फिर उसके बाद भी आपकी सिर्फ आउटगोइंग बंद करते हैं, इनकमिंग चालू रखते हैं।
Yes sir.
वो बिल्कुल नहीं चाहती कि कस्टमर ही खो दे, क्यों?
Yes sir.
कंपटीशन इतना है, फिर पकड़ने में बहुत टाइम लगेगा।
लगेगा।
तो दे आर मेंटली रेडी, उनकी रियल इंटेंट जो माइंडसेट में है दैट इज खोना नहीं है, टॉलरेट कर लो, पैसा तो ले ही रहे हैं, यस और नो।
Yes sir. Yes sir.
तो बेटा this is the reality and this is the reality all across the world. तो सीबीआईसी ने बोला कि भाई इस बात में तो बिल्कुल क्लैरिटी है। और इसके अलावा एक लॉजिक और देता हूं और ज्यादा आपके दिमाग में सेटल हो जाएगा। बेटा एक सप्लायर ऑफ गुड्स मान लो, तो वो कैश में बेचता है या उधार पर?
Sir उधार पे भी कैश पे
दोनों पर भी। अच्छा, और कैश और उधार में वो प्राइस का डिफरेंस रखता है?
Yes sir.
यस। क्यों? क्योंकि उसे पता है उधार में लेट आएगा तो मुझे मेरे फंड्स ब्लॉक रहेंगे तो मुझे एक्स्ट्रा पैसा चाहिए, तो कहने का मतलब वो ब्याज उस सेल प्राइस में इनबिल्ट रखता है।
Yes sir. Yes sir. ले लेता Yes sir.
इसका मतलब वो मेंटली तैयार है ना, लेट आएगा तो लेट पेमेंट के लिए वो मेंटली तैयार है।
Yes sir. यार
तो एक तरीके से ये भी वही हो गया कि उसने एक पीरियड दिया, उसके बाद भी नहीं दिया, उसने बोला कोई बात नहीं, मैं लेट के लिए आपको एक्सेप्ट करने को तैयार हूं। तो इस लॉजिक पर बेटा इन्होंने बोला है कि ये बेसिकली
कंसीडरेशन है।
कंसिडरेशन है for tolerating the act of delayed payment at the end of the customer.
Yes yes sir.
Are you okay with this? अब बेटा एक बात इसमें मैं अपनी तरफ से और जोड़ देना चाहता हूं बेटा, ये स्पेसिफिकली इन्होंने इस वजह से भी स्टैंड लिया हुआ है, वैल्यूएशन में आप वैल्यूएशन के प्रोविजंस जब पढ़ते हैं, देखेंगे आपके पास आएंगे ये भी डिटेल में, तो बेटा वैल्यूएशन के प्रोविजंस, वैल्यूएशन होता है जीएसटी में एज पर सेक्शन 15, और वैल्यूएशन के प्रोविजन में सेक्शन 15(2 में ये स्पेसिफिकली लिखा हुआ है कि अगर आप कोई भी सप्लाई करते हैं गुड्स या सर्विस व्हाटसोएवर और उसका एक पर्टिकुलर प्राइस लेते हैं रुपीज एक्स, बाद में अगर आपका कस्टमर आपको वो टाइमली पेमेंट नहीं करता और आप उससे कुछ भी interest penalty late fees charge करते हैं तो वो जो होगा वो सप्लाई की ही वैल्यू माना जाएगा, वो सप्लाई की ही वैल्यू माना जाएगा।
Yes sir.
मेरी बात समझ आई आपको?
Yes sir.
यस। तो सेक्शन 15(2 ऑफ सीजीएसटी एक्ट वो अपने आप में क्योंकि क्लियर कट इसे लिख करके देता है कि अगर सप्लाई की गई, लेट पेमेंट सामने से हुई, तो जो भी इंटरेस्ट लेट फीस पेनल्टी ली जाएगी उसको उसी सप्लाई की वैल्यू का हिस्सा माना जाएगा। तो अकॉर्डिंगली भी सीबीआईसी उस एक्ट के प्रोविजन के खिलाफ नहीं जा सकती थी। उन्होंने बोला वहां क्लियर कट लिखा हुआ है तो it has to be treated as, it has to be treated as a part of consideration, it has to be treated as a part of consideration. Are you okay with this?
Yes sir.
ठीक, तो ये कंपनसेशन नहीं है, दिस इज कंसिडरेशन। और प्लीज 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 जरा ध्यान से सुनिएगा, मैंने जो बोला उससे आपको ये समझ आया हो, ये है कंसिडरेशन। ठीक है, ये कंसिडरेशन किस चीज का है, अब ध्यान से आंसर देना, ये कंसिडरेशन है टॉलरेशन की एक्टिविटी का, या ये जो मेरी ओरिजिनल सप्लाई है ये उसी का एडिशनल कंसिडरेशन है, ये उसी का एडिशनल कंसिडरेशन है।
Yes sir. उसी का sir.
मेरी बात समझ आई?
Yes sir.
देखो ये कंसिडरेशन है क्योंकि ये कंसिडरेशन की सेंस में लिया जाता है, ये कंपनसेशन की सेंस में नहीं लिया जाता, ये एक बात है। फिर बात आएगा ये कंसिडरेशन टॉलरेशन की एक सेपरेट सप्लाई का है या जो सप्लाई की थी उसका एडिशनल कंसिडरेशन है। तो यहां ये बात इंपॉर्टेंट है। उन्होंने बोला सेक्शन 15(2 में क्या लिखा हुआ है, आपने जो भी गुड्स एंड सर्विसेज दिए, आपने जो भी गुड्स एंड सर्विसेज दिए उसका रुपीज एक्स लिया।
Yes sir.
अगर कस्टमर इस रुपीज एक्स को टाइमली पेमेंट नहीं करता है तो ये जो भी आप उससे लोगे इसको हम उसी रुपीज एक्स की एडिशनल वैल्यू समझेंगे। मतलब
उसी का अमाउंट उसी का पार्ट है।
प्रिंसिपल सप्लाई जो भी थी उसी का पार्ट एंड पार्सल ये समझा जाएगा। यहां टॉलरेशन वाली बात इंडिपेंडेंट अप्लाई नहीं होगी।
नहीं होगा।
और आप मुझे बता सकते हो कि अगर आपने, मैं आपसे कहूं कि आपने जो है बेटा लेट्स सपोज ड्राई फ्रूट्स की सेल करी थी, ड्राई फ्रूट्स के ऊपर पांच परसेंट का टैक्स था, आपने दो लाख रुपए का माल बेचा था और पांच परसेंट साथ में टैक्स लगा के दो लाख दस हजार, सामने वाले ने टाइमली पेमेंट नहीं किया, आपने उससे लेट्स सपोज पांच हजार रुपए ले लिए, तो ये पांच हजार रुपए ड्राई फ्रूट की एडिशनल कंसिडरेशन समझा जाएगा और इसके ऊपर पांच परसेंट वाला जीएसटी आएगा।
Yes sir. Yes sir. ये दो परसेंट। यस, पाँच परसेंट जाएगा।
ये नहीं होगा कि इसे कहेंगे नहीं ये टॉलरेंस की सेपरेट सप्लाई है, इस पर एटीन परसेंट वो वाला काम नहीं होगा।
एटीन
Are you okay with this?
Yes sir.
चलिए रीड करते हैं सर्कुलर को। लेट पेमेंट सरचार्ज, इसको लेकर के बेटा इन्होंने ये बोला है ये forms part of value of supply, मतलब कंसिडरेशन है, और मैंने क्या लिखा, it should be assessed at the same rate as principal supply.
Yes sir. Supply.
और इसकी रीजनिंग वो दे रहे हैं, जरा ध्यान से देख लीजिएगा। The facility of accepting the late payment with interest और लेट पेमेंट फी, फाइन और penalty is a facility granted by supplier naturally bundled with the main supply.
Main supply.
Naturally bundle with the main supply. तो कह रहे हैं जब वो आपको इस तरीके से माल बेचता है तो वो बेसिकली आपको कंपोजिट सप्लाई कर रहा है, जिसमें मेन सप्लाई हो गई जो भी वो आपको गुड्स या सर्विस दे रहा है वो, और एंसिलरी सप्लाई क्या हो गई कि अगर आपने टाइमली पेमेंट नहीं किया तो आपका वो बिलेटेड पेमेंट का वो एक्ट एक्सेप्ट किया जाएगा।
Yes sir. जाएगा।
मेरी बात समझ पा रहे हो?
Yes sir.
देखो अब आपने दो लाख रुपए ड्राई फ्रूट्स के लिए थे तो वो मेन सप्लाई का पार्ट हो गया, और जो आपने पांच हजार रुपए लेट पेमेंट ली वो टॉलरेशन के लिए तो भी वो क्या है, एंसिलरी सप्लाई।
वो सप्लाई सप्लाई का एडिशनल सप्लाई का।
और बेटा आप सबको ये पता होना चाहिए, कई बार जिक्र आ चुका कि अगर आप इस तरीके से एक प्रिंसिपल और एक एंसिलरी सप्लाई देते हैं तो बेटा इसको प्रिंसिपल सप्लाई का ट्रीटमेंट दिया जाता है।
तो आपकी मेन सप्लाई का जाएगा।
ठीक है जी, यस।
Yes sir.
तो entire supply shall be treated as supply of main supply and shall be assessed accordingly. Are you comfortable?
Yes sir.
चलिए जी, next point ninth, again put a triple star, it is about cancellation charges. Cancellation charges, no show charges. अब बेटा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, airlines industry, hotel industry, उन सबने इसका ट्रीटमेंट पूछा था।
Yes sir. Yes sir.
जरा मुझे बताओ, airlines industry cancellation is a normal feature और not?
Yes sir. Yes sir.
Yes. अब एयरलाइंस इंडस्ट्री है, आपने जो है लेट्स सपोज एयर ट्रैवल के लिए टिकट बुक कराई, पेमेंट कर दी, टिकट आपकी बुक हो गई, एडवांस पेमेंट हो गई, दस दिन बाद की आपकी फ्लाइट है, एयरलाइंस के पास पैसा है, लेट्स सपोज उसने जीएसटी भी पे कर दिया, ठीक है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
अब उसके बाद बेटा अब जो जिस दिन की आपकी फ्लाइट है अब मान लीजिए उस दिन किसी वजह से आप एयरपोर्ट जाते ही नहीं है, आप जाते ही नहीं है, तो आपको पता है आप नहीं जाते लेकिन एयरलाइंस ने आपकी टिकट बुक कर रखी होती है, तो एयरपोर्ट पर अनाउंसमेंट होती रहेगी mister X, mister X, yes और नो।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
और अगर वो मिस्टर एक्स कहीं रिस्पॉन्ड नहीं करेगा तो एक टाइम के बाद वो बोलेंगे बाहर में गया मिस्टर एक्स, फ्लाइट भेजो, यस और नो, यस।
Yes yes sir.
तो अब बेटा जो उन्होंने पैसे लिए थे वो आपको वापसी दे देंगे या फिर वो अपने पास ही रखेंगे? अपने पास ही रखेंगे।
अपने पास
ये वाला केस बेटा होता है no show charges. No show charges मतलब पैसेंजर कस्टमर आया ही नहीं, हमें कोई लेना देना नहीं है।
चार्ज
होटल आपने रूम बुक कराया, किसी वजह से आप नहीं जा पाए, कोई बात नहीं, उनकी तरफ से रूम अवेलेबल है, आप शोड अप ही नहीं हुए, पैसा क्या वो अपने पास ही रखेंगे?
yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
यस। अच्छा, और एक दूसरा केस क्या हो सकता है कि आपको पता है कि आपने नहीं जाना, तो सेफ साइड पर आप पैसा बचाने के लिए क्या करोगे?
Cancellation
एयरलाइंस को बोलोगे, होटल वालों को बोलोगे जी मैं नहीं आ पाऊंगा, बुक कराया था, मेरे पैसे वापसी दे दो।
yes sir.
वो क्या बोलेंगे, भाई साहब पैसे वापसी नहीं मिलेंगे, नॉन रिफंडेबल है, या तो ऐसा कह देंगे, या फिर दूसरी वो क्या बात कर देंगे कि रिफंडेबल मिलेंगे लेकिन कट के मिलेंगे बिकॉज इतना पैसा कैंसिलेशन चार्जेस में लग जाएगा।
हमें नहीं मिलेगा ये कट कट के मिलेगा।
यस और नो?
Yes sir.
यस। तो अब क्वेश्चन ये आ रहा था बेटा कि ये जो कैंसिलेशन चार्जेस या नो शो चार्जेस जो भी इंडस्ट्रीज लेती हैं, ये
Yes sir. ये पार्ट ऑफ कंसिडरेशन है या consideration?
कंपनसेशन है या फिर कंसिडरेशन है?
Consideration sir.
ठीक है जी, तो बड़ा सिंपल सा है, इसमें तो कुछ ज्यादा दिक्कत भी नहीं आएगी, आप जरा देखिएगा। मैं आपसे कहूं कि ये एक्स वाई जेड एयरलाइंस है, आपने एयर टिकट बुक कराई, आप मिस्टर एक्स है, तो बेटा आपने पेमेंट करी, इन्होंने आपकी टिकट बुक कर दी, आपकी पेमेंट बेसिकली जो एयरलाइंस को हुई थी वो बेटा एडवांस पेमेंट थी बेसिकली, इन्होंने उसके ऊपर जीएसटी भी पे कर दिया।
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, आपने जब पेमेंट करी थी आपने क्या clear cut as a consideration करी थी?
Yes sir. Yes sir.
यस। अगर आप नहीं जाते हैं तो क्या आपकी पेमेंट का नेचर बदल जाएगा या वही रहेगा?
तो
वही रहेगा।
वही रहेगा।
एक्स वाई जेड ये थोड़ी ना कहेगी कि अगर वो पैसेंजर नहीं आया तो वो जो पेमेंट थी वो कंपनसेशन है।
तो एक नो।
वो क्या कहेगी, भाई हमारी तरफ से तो उसकी सीट हमने अवेलेबल रखी थी, वो नहीं आया वो उसकी प्रॉब्लम, तो हमें तो कंसिडरेशन मिला था, वो नहीं आया, हमें कोई लेना देना नहीं है, ये कंसिडरेशन मिला था, बात खत्म होनी चाहिए।
Yes sir.
यस और नो?
Yes sir.
यस। तो डिपार्टमेंट वाले यही कहते थे, और सीबीआईसी सर्कुलर ने यही बोला जी भाई साहब पेमेंट का नेचर नहीं बदल जाएगा, वो payment as a consideration receive हुई थी तो अकॉर्डिंगली वो एज अ कंसिडरेशन ही रहेगी।
Right.
कस्टमर आए या नहीं आए उससे मतलब नहीं है, वो कंसिडरेशन था, उस पर जीएसटी लगना चाहिए था। बात क्लियर हो गई?
Yes sir.
यस। अब दूसरी बात, अब बेटा मिस्टर एक्स जो है लेट्स सपोज जिसने टिकट बुक कराई थी वो बाद में एयरलाइंस को इंफॉर्म करता है और एयरलाइंस को ये कहता है जी for genuine reasons I will not be able to come up, तो मेरी टिकट जो है वो आप कैंसिल कर दें। अब यहां दो बातें होंगी, कैंसिलेशन पर या तो एयरलाइंस कह देगी नो रिफंड, या फिर एयरलाइंस कह देगी कैंसिलेशन चार्जेस 50% लग जाएंगे, ठीक है।
Yes sir. Yes sir. आपको पाँच Yes sir.
अगर एयरलाइंस ने कह दिया नो रिफंड, कहने का मतलब उन्होंने उसका पैसा फॉरफिट कर दिया, तो हम क्या बोले, ये कंपनसेशन है या अभी भी सेम पोजीशन है?
Yes sir. No. Same position
सेम पोजीशन है, क्योंकि उन्होंने कंसिडरेशन के सेंस में ही लिया था, और जो बेटा उन्होंने जीएसटी पे कर दिया वो जीएसटी दे दिया, खत्म हो गई बात।
लिया।
यस।
Yes sir.
अच्छा दूसरी बात, एयरलाइंस ने बोला चलो ठीक है हम आपकी बात समझते हैं, लेकिन हमें भी पता है हमारी भी तो इसमें वो लगी, हमने तो अपनी तरफ से सब कुछ रेडी रखा है, तो चलो ठीक है आपको जो होगा वो हम 50% जो होगा लेट्स सपोज वो रिफंड कर देंगे। तो बेटा 50% उन्होंने रिफंड कर दिया, but 50% they have still retained, है ना, 50% they have still retained.
Yes sir.
अब वो जो 50% उन्होंने रखा टुवर्ड्स कैंसिलेशन, आप क्या बोलोगे, वो
Yes sir. ये कंसिडरेशन ही है वो।
जो कंसिडरेशन एयर ट्रेवल का रिसीव किया था वही रखा है, या आप ये बोलोगे ये इन्होंने
यस सर, उसी का पार्ट। Yes sir. कंपनसेशन नहीं है।
कंपनसेशन तो ये नहीं है।
नहीं है।
बहुत बढ़िया, कंपनसेशन तो ये नहीं है, तो बेटा हर एयरलाइंस को पता होता है ऐसी एक्टिविटी होंगी,
नहीं है। होती। Yes sir.
अनअवॉइडेबल है, और उन्हें पता होता है, इसी वजह से वो इस सबको प्रिज्यूम करके ही अपने चार्जेस जो हैं वो फिक्स अप करते हैं।
Yes sir. करते हैं।
Are you okay with this? तो डेफिनेटली अगर कैंसिलेशन चार्जेस एयरलाइंस लेंगी तो वो कंसिडरेशन ही ट्रीट किया जाएगा।
Yes sir. जाएगा।
सर्कुलर ने ये बोला, ये बात समझ आती है? यस।
Yes sir.
अब आप मुझे ये बात और बता दो, ये कंसिडरेशन बाय नेचर जो एयर ट्रेवल की सर्विस वो दे रहे थे उसी का कंसिडरेशन ट्रीट किया जाएगा, या ये कहा जाएगा ये कंसिडरेशन तो है बट ये टॉलरेशन ऑफ एक्ट का कंसिडरेशन है तो इसके ऊपर टॉलरेशन वाला जीएसटी लगेगा।
No sir, main supply वाला ही कंसिडरेशन।
क्या जो मेन सप्लाई पर टैक्स लगा वही लगना चाहिए?
Yes sir.
यस। क्यों बेटा, अदरवाइज तो ये पागल हो जाएंगे, वो बोलेंगे हमने टिकट बुक करी, टिकट का जीएसटी दिया, अब कैंसिलेशन की बात आई तो हम ये बोले हमने एयर ट्रैवल सर्विस ही नहीं दी, हमने टॉलरेशन की सर्विस दी है, तो वो गलत हो जाएगा।
Yes sir. हो जाए।
तो उन्होंने बेटा इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन बड़ी सिंपल सी दी। उन्होंने बोला cancellation charges, no show charges are very well consideration and this shall be treated in the same manner as the principal supply. मतलब एयरलाइंस उस कैंसिलेशन चार्जेस को एयर ट्रैवल सर्विस का कंसिडरेशन मानेंगी, होटल वाला उसको एकोमोडेशन सर्विस का ही कंसिडरेशन मानेगा।
Yes sir. Hotel charge, hotel service. Yes sir.
यस और नो?
Yes sir.
तो ये बात बेटा इन्होंने नाइन्थ पॉइंट में बोली है, अब पढ़ लेते हैं। समरी मैंने लिखी पहले तो, should be assess at the same rate as principal supply. अब लीगल वर्डिंग्स पढ़ा रहा हूं। A supply contracted for such as booking of hotel accommodation, entertainment event or a journey may be cancelled by a customer or may not proceed as intended due to his failure to show up for availing the same at the designated place at। बातें बोली हैं बेटा इन्होंने, क्या?
Yes sir.
या उसने कैंसिल नहीं, कैंसिलेशन करा लेगा तो कैंसिलेशन चार्जेस का कंसेप्ट आएगा, और अगर आया ही नहीं तो नो शो के तौर पर वो सारे पैसे रख लिए जाएँगे।
Yes sir. तो फिर वो
चलिए बेटा next page. Supplier may allow cancellation of supply by the customer within a certain specified period of time on payment of cancellation fees as per the commercial terms. And दूसरी बात उन्होंने क्या बोली, in case the customer does not show up the supplier may retain or forfeit the part of consideration or security deposit or earnest money paid by the customer for the intended supply. Cancellation के केस में वो कह रहे हैं भाई कैंसिलेशन होगा तो कुछ कैंसिलेशन चार्जेस ले लेंगे, और नो शो वाला केस होगा तो जो भी उससे पैसा मिला था उसको वो फॉरफिट कर लेंगे। In any case in both the cases जो भी अमाउंट रिटेन किया गया है
स्ट्रीट एज कंसिडरेशन ट्रीट होगा।
वो कंसिडरेशन है, और वो कंसिडरेशन किस चीज का है, टॉलरेशन का है, या जो सप्लाई इंटेंडेड थी उसी का है, जो सप्लाई इंटेंडेड थी उसी का है।
जो सप्लाई इंटेंडेड थी उसी का।
ये बात बेटा उन्होंने आगे लिखी। Services such as transportation, travel and tour constitute a bundle of services.
Yes sir.
The facilitation service of allowing cancellation against payment of cancellation charges is also a natural part of this bundle. It is invariably supplied by all supplier of passenger transportation service as naturally bundled and in conjunction with the principal supply of transportation in the ordinary course of business. कह रहे हैं जब एयरलाइंस टिकट बुक कराती है, मतलब टिकट बुक करती है, तो टिकट बुक करने के साथ ही वो कस्टमर को ये बोल के चलती है कैंसिलेशन पॉलिसी ये है। तो वो इसको कह रहे हैं कि इसको हम ये मानेंगे कि एज अ बंडल उन्होंने कस्टमर को ये सब कुछ ऑफर किया है, right to travel as well as right of cancellation. ठीक है, therefore the facilitation of allowing cancellation of an intended supply against payment of cancellation fee or retention or forfeiture of a part or whole of the consideration or security deposit in such cases should be assessed as the principal supply. और ये बेटा उन्होंने खुद ही एग्जाम्पल भी दिया था कि रेलवे टिकट मान लीजिए कोई फुली एसी क्लास की बुक हुई 1500 की, जिसके ऊपर 5% जीएसटी है, are you okay with this, और टिकट वो कैंसिल हो गई और उन्होंने कहा 50% कैंसिलेशन चार्जेस लगेंगे, 50 ही देंगे, 50 हम रिटेन करेंगे एज अ कैंसिलेशन चार्जेस। तो जो 50 रिटेन किया क्या वो कंसिडरेशन है?
Yes sir.
और वो कंसिडरेशन
Mains का मेंस का।
ट्रांसपोर्टेशन सर्विस का ही माना जाएगा, यस।
Yes sir.
और ट्रांसपोर्टेशन सर्विस पर कितना है?
Mains five percent.
5% का जीएसटी।
Yes sir.
तो जो 5% का जीएसटी लायबिलिटी है क्या वही रहेगी? yes.
Yes sir.
ऑफिसर ये नहीं बोलेगा नहीं ये टॉलरेंस पर 18% है और दो, जो दे दिया वो प्रॉपर है।
Yes sir.
एंड सिमिलरली बेटा अगर कोई second sleeper non AC ticket book करी थी जो खुद जीएसटी से एग्जेम्प्ट थी, तो इसका कैंसिलेशन हुआ, 50% रख लिया गया, तो बोलो उस 50% पर कोई टैक्स आएगा या वो प्रिंसिपल सप्लाई का हिस्सा है जो कि एग्जेम्प्ट है तो वो भी एग्जेम्प्ट रहेगा, वो भी एग्जेम्प्ट रहेगा।
Yes sir. Yes sir. Yes sir. ये एग्जाम वो भी एग्जाम रहेगा सर। रहेगा।
Are you okay with this?
Yes sir.
पक्का क्लियर है?
Yes sir.
तो ये बेटा हमारा एक एग्जाम्पल, इनफैक्ट सारे एलिमेंट्स जो उन्होंने बताए वो जो है वो कंप्लीट हो जाते हैं। आपको क्रक्स इस पूरे सर्कुलर का अगर ध्यान में रखना है तो आपको क्या ध्यान में रखना है?
Agreement, contract.
पहला पॉइंट एग्रीमेंट हो जिसमें अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो, और दूसरा
Yes sir. Yes sir. Consideration.
उस एग्रीमेंट में जो अमाउंट आया वो By nature consideration होना चाहिए, ठीक है ना।
Yes sir. Sir consideration चाहिए।
एक तो एग्रीमेंट में पैसा मिला हो, ये बात क्लियर होनी चाहिए, और दूसरी बात वो पैसा बाय नेचर कंसिडरेशन होना चाहिए, तो ही आपका जो होगा फाइव ई अप्लाई करने वाला कंसेप्ट आएगा।
यस सर। कंसिडरेशन चाहिए। आएगा।
Are you okay with all this example?
Yes sir.
Yes. एक सिचुएशन मैं आपसे अब पूछ रहा हूं अपनी तरफ से, not discuss in the circular, but मैं चाहता हूं आप बताएं और आप देखना अब आपने जो समझा अगर ठीक समझा होगा तो आंसर कर पाओगे। बेटा बैंक है, बैंक ने मिस्टर एक्स को लोन दिया
Yes sir.
और एक्स जो होगा बदले में जो होगा वो इंटरेस्ट जो होगा वो स्पेसिफाइड रेट से पे करेंगे।
Yes sir.
Is there is a proper supply contract between bank and this person?
Yes sir.
Yes. और बैंक वाला बेटा इसे लोन दे रहा है, बदले में इंटरेस्ट ले रहा है, तो बैंक की एक्टिविटी क्या है? Supply of service.
Service.
Clear है?
Yes sir.
अच्छा, अब ये जो लोन जो है लेट्स सपोज मिस्टर एक्स ने दस साल का लिया है, ठीक है, लेकिन साथ में बैंक ने इसको ये बोला है दस साल का लोन है, लेकिन एग्रीमेंट में ये भी है अगर किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर आपको ये लगता है कि आपके पास पैसा आ गया और आप इस लोन को अर्ली रिपे करके खत्म करना चाहते हैं तो फिर आप ऐसा कर सकते हैं।
Yes sir. Yes sir.
इस काम को बेटा हम क्या बोलते हैं?
Pre closure.
Pre closure. ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, मिस्टर एक्स के पास अगर पैसा आ जाता है और वो प्री क्लोज लेट्स सपोज दो साल बाद ही करा देता है, तो बेटा बैंक को नुकसान होगा?
Yes sir. Yes sir.
नुकसान किस सेंस में? जो इंटरेस्ट अदरवाइज एक्सपेक्टेड था वो नहीं मिलेगा। तो बैंक वाला कहता है जी प्री क्लोजर हम कराएंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप प्री क्लोजर कराओगे तो आपसे हम सर्टेन अमाउंट जो होगा वो लेंगे, ठीक है। और ये लोन की टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा होता है clear cut, pre closure is open, but अगर आपने कराया तो फिर आप ये सर्टेन अमाउंट जो होगा वो आप हमें प्री क्लोजर चार्जेस के पे करोगे। अब कस्टमर है, कुछ लोग प्री क्लोजर कराते भी होंगे, तो बैंक के पास बेटा ये सर्टेन अमाउंट आता भी होगा, तो बैंक को ये जो प्री क्लोजर के नाम से पैसा आता है, आपसे मैं पूछना चाहता हूं नंबर वन, क्या अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट आया है?
Yes sir.
आया है, कॉन्ट्रैक्ट में स्पेसिफाइड है, बिल्कुल इस बात की चर्चा है, यस।
Yes sir.
दूसरी बात ये एज अ कंपनसेशन आया या as a consideration?
As a consideration.
As a consideration.
Consideration.
Compensation क्यों नहीं?
Sir इसमें एज ये पहले कंडीशन में था, एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट है।
बैंक वाले को ये पॉलिसी जब ये अपने इंटरेस्ट की ड्राफ्ट करता है तो पहले से ही पता होता है कि बहुत सारे लोग प्री क्लोजर ऑप्ट करेंगे, ठीक है जी, हाँ, वो इसको विजुलाइज करके चलते हैं और उसी के बेसिस पर ये प्री क्लोजर चार्जेस लेते हैं।
यस सर। ये एग्रीमेंट होता था पहले sir. Yes sir.
ये जो चार्जेस लेते हैं ये पता है क्या विजुलाइज करके लेते हैं कि भाई साहब अगर आपने कंटिन्यू रखा होता तो हमें इनकम होती, तो वो जो इनकम नहीं हुई उसके रिस्पेक्ट में थोड़ा बहुत तो मिले,
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
यस और नो? तो डेफिनेटली वो इसको किस सेंस में ले रहे हैं?
As a consideration
As a consideration. अच्छा, और बैंक बेटा समझिएगा, बैंक क्या चाहता ही नहीं है कि लोग प्रीपेमेंट करें, या बैंक प्रीपेमेंट को टॉलरेट करने के लिए तैयार है, तैयार है, तभी तो उसने एग्रीमेंट में क्लियर कट ऑप्शन लिखा।
तैयार है सर।
अगर वो ये चाहता ना प्रीपेमेंट होनी नहीं चाहिए तो क्लोज में क्या लिखता कॉन्ट्रैक्ट में, नहीं नहीं प्री क्लोजर अलाउड नहीं है।
नहीं
तो definitely these are, these are ready.
ready
तो ये कंसिडरेशन है, जीएसटी के दायरे में आएगा, जीएसटी के दायरे में आएगा।
आएगा आएगा।
Are you okay with this? I hope आपने अच्छा आंसर दिया है तो सब कंसेप्ट आपके माइंड में क्लियर हो गए होंगे।
Yes sir.
ठीक है जी, इसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। I strongly expecting any of these issue shall form part of your examination paper. Are you comfortable?
Yes sir.
Okay ji.